अब हम प्रॉब्लम नंबर वन देखते हैं। तो आप लोग वीडियो को रोक के इसको करने का प्रयास करिएगा, मैं सीधे सॉल्यूशन पे आता हूँ। देखिए इस प्रॉब्लम में कह रहा है a steel plate of width 120 mm and of thickness 20 mm is bent into a circular arc of radius 10 meter. Determine the maximum stress induced and bending moment which will produce the maximum stress. E की वैल्यू आपको दिया हुआ है, ठीक। तो हमें क्या निकालना है? मैक्सिमम स्ट्रेस निकालना है। तो मैक्सिमम स्ट्रेस कहाँ पे आएगा? आउटर मोस्ट सरफेस पे आएगा, यहाँ पे आएगा या यहाँ पे आएगा। अगर सिंपली सपोर्टेड बीम रहती है, अगर सिंपली सपोर्टेड बीम रहती है तो आप जानते हैं बीम आपकी इस तरीके से बेंड होती है, तो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर आपका कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे आपका टेंसाइल Bending स्ट्रेस आता है। तो देखिए यहाँ पे ये सिमेट्रिकल सेक्शन आपको नजर आ रहा है, तो जितना आपका कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा उतना यहाँ पे टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा। तो देखिए हमें क्या करना है, हमें आई की वैल्यू पहले निकालना रहेगा। Bending Equation आप जानते हैं M by I equal to sigma by Y is equal to E by R. तो इसमें हमें क्या निकालना है, एम की वैल्यू निकालना है और सिग्मा की वैल्यू निकालना है। इसको निकालना है तो पहले आपको आई निकालना पड़ेगा, वाई निकालना पड़ेगा। ई की वैल्यू आपको दिया है, आर की वैल्यू रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको दिया हुआ है। ई देखिए कितना है, two into ten to the power five newton per M M square. अब आई निकालना है, आई कैसे निकालेंगे, बी इंटू टी का क्यूब बाय ट्वेल्व। टी क्या है, थिकनेस है। कभी कभी थिकनेस को क्या बोल देता है, डीप बोल देता है या डेप्थ बोल देता है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उस समय डेप्थ का क्यूब करना पड़ेगा। हमेशा थिकनेस या डेप्थ का क्यूब आप लोगों को करना है। तो देखिए हमने आई निकाला, that is B into T का cube by twelve. B is given, T is given, दोनों आपको दिया है, डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कर दिया, तो you will get the value of I, that is eight into ten to the power four M M to the power four. Y maximum क्या होगा, न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की जो दूरी रहती है उसको हम बोलते हैं वाई। तो टोटल टी आपको कितना दिया है, ट्वेंटी एम एम, तो वाई कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, टी बाई टू आप कर देंगे तो ये वाई आ गया। अब यहाँ पे मैंने Bending Equation की मदद ली, आई की वैल्यू देखिए यहाँ पे मैंने पुट कर दी, वाई की वैल्यू देखिए आपको दिया हुआ है ये पुट कर दी, ई आपको दिया हुआ है, आर आपको दिया हुआ है। इसके बाद पहले मैंने इन दोनों को इक्वेट कर दिया, ये वाली इक्वेशन बन गई, टेन का यहाँ पे मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा तो सिग्मा आपको निकल के आ जाएगा। सेकंड उसके बाद मैं इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट करूंगा, देखिए सेकंड मैंने इन दोनों इक्वेशन को इक्वेट करा, इसमें मैं eight into ten to the power four का यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दूंगा तो you will get the maximum bending moment. ये Bending मोमेंट की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी।
फिर हम देखते हैं अगला प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 2। इस वाले प्रॉब्लम में ये कह रहा है calculate the maximum stress induce in a cast iron pipe. ये देखिए कास्ट आयरन की आपको पाइप दी हुई है जिसका एक्सटर्नल डायमीटर दिया है 40 एम एम, इंटरनल डायमीटर दिया है 20 एम एम, इसकी लेंथ आपको दिया है 4 metre. When the pipe is supported at its end, end पे देखिए पाइप आपकी सपोर्ट लगा हुआ है and carries a point load of 80 newton at its centre, बीच में 80 न्यूटन का पॉइंट लोड लग रहा है। हमें क्या निकालना है? मैक्सिमम स्ट्रेस निकालना है। तो हम Bending Equation की मदद लेंगे। Bending Equation क्या है? M by I equal to sigma by Y is equal to E by R. देखिए ये कौन सा केस है? एक ये सिंपली सपोर्टेड बीम का केस है, ठीक है। सिंपली सपोर्टेड बीम में क्या है? पॉइंट लोडिंग बीच में लग रहा है। आप जानते हैं मैक्सिमम bending मोमेंट यहाँ पे आपको मिलता है। यहाँ पे मैक्सिमम bending मोमेंट आप कैसे एम की वैल्यू कैसे निकालते हैं? That is W L by 4। ये आपने थ्योरी पोर्शन में देखा था और ये चीज आप शियर फोर्स और bending मोमेंट डायग्राम जो आपने पढ़ा है उसमें ये आप देख चुके हैं। अब इसमें हमें आई की वैल्यू निकालना पड़ेगा। आप एम की वैल्यू जानते हैं, मैक्सिमम bending मोमेंट कितना आएगा, तो डब्ल्यू देखिए आपको दिया हुआ है प्रॉब्लम में, डब्ल्यू आपको कितना दिया हुआ है, दैट इज 80 न्यूटन। तो 80 इंटू एल, एल मीटर में इसको एम एम में पुट कर दिया, डिवाइडेड बाय 4 कर दिया, तो एम आपका निकल के आ गया। हमें आई निकालना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे क्रॉस सेक्शनल एरिया कैसा है, सर्कुलर है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप जानते हैं सर्कुलर सेक्शन का, वो भी हॉलो है। हॉलो का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या आता है, pi by sixty four D outer to the power 4 minus D inner to the power 4। D outer आपको दिया है दैट इज 40, डी इनर आपको दिया दैट इज 20, तो आपको आई की वैल्यू आ जाएगी। वाई मैक्स की वैल्यू की जरूरत पड़ेगी, मैक्सिमम क्या होगा, मैक्सिमम Shear स्ट्रेस कहाँ मिलेगा, आउटर सरफेस पे। तो इसकी दूरी न्यूट्रल एक्सिस से जो आती है उसको हम क्या बोलते हैं, वाई बोलते हैं। तो चूंकि हमें maximum value of shear stress निकालना है इसलिए वाई मैक्स की वैल्यू लेना पड़ेगा। वाई मैक्स आपका कितना आएगा, D by two, D by two करेंगे, फोर्टी बाई टू करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, दैट इज ट्वेंटी एम एम आ जाएगा। तो देखिए आपने एम निकाल लिया, एम, एम निकाल लिया डब्ल्यू एल बाई फोर से, आपने आई निकाल लिया pi by sixty four D to the power four minus D to four कर वाई मैक्स निकाल लिया, इसमें आप पुट कर देंगे तो you will get the value of maximum value of shear stress. तो आपको एम की वैल्यू सोचना पड़ेगा ये कौन सा वाला केस है। तो देखिए सिंपली सपोर्टेड बीम पे ये पॉइंट लोडिंग लग रहा है, ये वाला केस है, इसलिए मैंने एम की वैल्यू ये ली। हम हर प्रॉब्लम में एम की वैल्यू को ध्यान से देखेंगे। अब हम प्रॉब्लम नंबर थर्ड देखते हैं।
इस प्रॉब्लम में a steel wire of 5 mm diameter is bent into a circular shape of 5 meter radius. Determine the maximum stress induced in the wire. देखिए ये वायर है, इसको आपने बेंड करके इस तरीके से लपटा हुआ है, किस रेडियस में? 5 मीटर रेडियस में। वायर का डायमीटर आपको दिया दैट इज 5 mm। इसका न्यूट्रल एक्सिस देखिए बीच में से जा रहा है, ठीक। तो देखिए आपको नजर आ रहा है कि यहाँ पे टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा और यहाँ पे आपको कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस मिलेगा। तो जितना टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा उतना ही कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा। तो ये जो दूरी आपकी आती है न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की जो दूरी रहती है उसको हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं? वाई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमें निकालना है मैक्सिमम Bending स्ट्रेस कितना आएगा। तो देखिए मैंने Bending Equation की मदद ली, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. हमें सिग्मा की वैल्यू निकालना है। वाई, वाई आपको यहाँ पे नजर आ रहा है आउटर सेंटर से न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की दूरी। डायमीटर कितना है? 5 mm। तो ये आधा कितना हो जाएगा? 2.5 mm हो जाएगा। तो ये y की जगह देखिए मैंने 2.5 यहाँ पे पुट कर दिया है। E की वैल्यू आपको गीगा पास्कल में दिया हुआ है, आपको इसको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में पुट करना पड़ेगा। तो देखिए टू, 200 को मैंने 1000 से मल्टीप्लाई कर दिया। आर क्या है? रेडियस ऑफ कर्वेचर है, ये आपको कितना दिया है? 5 मीटर दिया है। इसको मैंने यहाँ पे एम एम में पुट कर दिया। इसको मैं सॉल्व कर लूंगा तो you will get the value of sigma. ये क्या है? It is the value of maximum bending stress. देखिए जितना मैक्सिमम टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा उतना ही मैक्सिमम कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा। फिर हम देखते हैं अगला प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 4। इस प्रॉब्लम में ये कह रहा है एक कॉपर वायर 2 मीटर डायमीटर, देखिए ये कॉपर वायर है, ये ड्रम के चारों तरफ लट, लट, लपटा हुआ है और इसका डायमीटर आपको दिया है that is 2 mm, is required to be wounded around a drum. Find the minimum radius of the drum. Minimum radius of drum निकालना है, ये आर निकालना है, मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको निकालना है। If the stress in the wire is not to exceed 80 mega pascal. Mega pascal, pascal क्या होता है? That is newton per metre square, मतलब mega newton per metre square. Mega newton per metre square क्या होता है? That is newton per M M square. ये हम पहले पढ़ चुके हैं। Take the modulus of elasticity कितना लेना है? 100 गीगा पास्कल। गीगा पास्कल को भी आपको न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसमें क्या करना पड़ेगा? 10 टू द पावर 3 का मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा।
तो देखिए रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको निकालना है, Bending Equation की हमने मदद ली। आपको क्या दिया हुआ है, सिग्मा की वैल्यू दिया हुआ है 80 मेगा पास्कल या 80 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। वाई देखिए, न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की दूरी को हम क्या बोलेंगे, वाई बोलेंगे। इसका डायमीटर आपको दिया है टू एम एम, तो ये वाई कितना हो जाएगा, वन एम एम, दैट इज 1, इसलिए यहाँ पे मैंने 1 लिखा है। ई की वैल्यू गीगा पास्कल है तो न्यूटन पर एम एम स्क्वायर में यहाँ पे मैंने पुट कर दिया। आर निकालना है, इन दोनों को मैं इक्वेट कर दूंगा तो you will get the value of R. तो रेडियस ऑफ कर्वेचर ड्रम का इतना आ जाएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, प्रॉब्लम नंबर फिफ्थ। देखिए इसमें बोल रहा है a metallic rod 10 mm diameter आपको दिया हुआ है, is bent into a circular form of radius 6 metre. If the maximum bending stress develop in the rod आपको दिया हुआ है that is 125 mega pascal. Find the value of Young modulus for the rod material. Young modulus निकालना है, ई निकालना है। तो देखिए हमने Bending Equation की मदद ली, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. Sigma की वैल्यू आपको दिया हुआ है, मैक्सिमम Bending स्ट्रेस की वैल्यू देखिए आपको 125 मेगा पास्कल दिया हुआ है, यहाँ पे लिख देंगे। हमें y निकालना है, न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की दूरी को हम क्या बोलते हैं, y बोलते हैं। तो इसका डायमीटर आपको दिया है 10 mm, तो ये y आपका कितना हो जाएगा, दैट इज 5 mm। तो देखिए y की वैल्यू यहाँ पे मैंने 5 पुट करी है। R रेडियस ऑफ कर्वेचर आपको दिया है 6 मीटर, यहाँ पे देखिए मैंने इसको mm में पुट कर दिया है। इन दोनों को मैं इक्वेट कर दूंगा तो you will get the value of Young modulus. देखिए यहाँ पे आएगी कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस और यहाँ पे क्या आएगा, टेंसाइल Bending स्ट्रेस। क्योंकि न्यूट्रल एक्सिस से ये वाली दूरी और ये वाली दूरी सेम है तो जितनी टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा उतना ही कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 6 देखते हैं। देखिए यहाँ पे ये कह रहा है a cantilever of length 2 meter fails when the load of 2 kilonewton is applied at the free end. If the section of the beam आपको दिया है 40 mm into 60 mm, तो ये इस तरीके से डायमेंशन देते हैं तो पहला क्या होता है, B होता है, सेकंड क्या होता है, T होता है। हम जब भी I निकालते हैं तो B into T का क्यूब बाय 12 करते हैं और Y कितना आता है, T, T बाय 2 आता है, ठीक। तो ये जो डायमेंशन है तो याद रखना पहला वाला विड्थ रहता है और सेकंड वाला आपका डेप्थ रहता है या थिकनेस रहता है। तो I निकालना रहे या Y निकालना रहे, I निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, B इंटू टी का क्यूब डिवाइडेड बाय 12 या थिकनेस नहीं तो कभी वो डेप्थ बोलेगा, तो डेप्थ का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कर देंगे। और वाई निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, टी बाई टू करेंगे या डी बाई टू करेंगे, थिकनेस या डेप्थ डिवाइडेड बाय टू हम करते हैं। तो देखिए इसमें क्या बोल रहा है, find the stress at the failure, stress आपको निकालना है, तो आपने Bending Equation की मदद ली, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. तो देखिए कैंटिलीवर में इस साइड आपका लोड लग रहा है, तो आप जानते हैं यहाँ पे मैक्सिमम Bending मोमेंट आता है। ये मैक्सिमम Bending मोमेंट कितना आएगा, डब्ल्यू इंटू एल। तो मैक्सिमम Bending मोमेंट मैंने लिखा डब्ल्यू इंटू एल, क्योंकि इसकी वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा। तो देखिए डब्ल्यू आपको दिया है टू किलो न्यूटन दिया है, इसको क्या करेंगे न्यूटन में पुट कर देंगे। आपको लेंथ आपको दिया हुआ है, कितना दिया है, टू मीटर दिया है, इसको एम एम में आप यहाँ पे पुट कर देंगे तो Bending मोमेंट की वैल्यू आ जाएगी कितना, four into ten to the power six newton M M. I निकालना, आई होगा बी टी का क्यूब बाय ट्वेल्व, बी आपको दिया है, पहला वाला क्या होता है बी होता है, सेकंड वाला टी होता है, तो फोर्टी इंटू सिक्सटी का क्यूब बाय ट्वेल्व, ये आपका आई निकल के आ जाएगा। वाई कितना होगा, टी बाई टू होगा, टी बाई टू कर देंगे तो वाई थर्टी आ जाएगा। तो ये वाली वैल्यू हम Bending Equation में पुट कर देंगे, इसमें पुट कर देंगे और you will get the value of sigma. इसको हम सॉल्व कर लेंगे, थर्टी का मल्टीप्लाई इधर कर देंगे तो मैक्सिमम Bending स्ट्रेस की वैल्यू आ जाएगी one sixty six point six seven newton पर एम एम स्क्वायर। फिर हम देखते हैं अगला प्रॉब्लम। अब हम प्रॉब्लम नंबर सेवन देखते हैं। देखिए इसमें ये कह रहा है a rectangular beam 200 mm deep and 300 mm wide is simply supported over a span of 8 meter. What uniformly distributed load per meter the beam may carry if the bending stress is not to exceed 120 Newton per mm square? तो देखिए यहाँ पे हमको क्या निकालना है, ये ओमेगा की वैल्यू निकालना है, ठीक है, that is weight per unit length निकालना है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड कितना लगेगा ये निकालना है। तो देखिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लग रहा है, तो उस केस में आप जानते हैं मैक्सिमम Bending मोमेंट आपको यहाँ पे मिलेगा। वो Bending मोमेंट मैक्सिमम कितना मिलता है, omega L square by eight आपको मिलता है। आपको आई निकालना है, आई कैसे निकालते हैं, बी इंटू डी का क्यूब बाय ट्वेल्व या बी इंटू थिकनेस का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। तो देखिए यहाँ पे बी आपको दिया है, डी आपको दिया है, दैट इज 200, इसका क्यूब करा डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करा तो ये आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकल के आ गया। वाई निकालना है तो आइदर टी बाई टू करेंगे या डी बाई टू करेंगे, डेप्थ का डेप्थ को डिवाइडेड बाय टू करना रहता है, थिकनेस को डिवाइडेड बाय टू करते हैं तो वाई आपका निकल के आ जाता है। तो 200 डिवाइडेड बाय टू कर दिया तो वाई आपका निकल के आ गया। अब हमें तो ओमेगा निकालना है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड कितना लगेगा ये निकालना है। हमने Bending Equation की मदद ली, M by I equal to sigma by Y. M की वैल्यू देखिए omega L square by eight लिखना पड़ेगा क्योंकि सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल है। अगर पॉइंट लोडिंग रहता तो कितना लिखते, W L, W L square by two आप लिखते। पॉइंट लोडिंग के केस में आपने पिछला वाला आपने देखा था, चूंकि यहाँ पे क्या है यूडीएल है इसलिए omega L square by eight लेंगे। आई की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, आई की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, यहाँ पे पुट कर देंगे। सिग्मा की वैल्यू आपको दिया है 120 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, यहाँ पे आप पुट कर देंगे। वाई की वैल्यू आप जानते हैं डी बाई टू होता है या टी बाई टू होता है, तो ये आप निकाल चुके हैं, दैट इज 100। अब देखिए सारी वैल्यू आपने पुट कर दिया है, आप इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of omega. तो आपको uniformly distributed load per metre length आपको मिल जाएगा। ठीक, इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 8। तो सेम पिछले प्रॉब्लम जैसा ही है। क्या बोल रहा है, rectangular beam 300 mm deep is simply supported over a span of 4 metre. ये लेंथ आपको दिया है, that is 4 metre. Determine the uniformly distributed load per metre which the beam may carry if the bending stress should not exceed. Bending stress इससे ज्यादा नहीं बढ़नी चाहिए। आई की वैल्यू आपको दिया है, आई की वैल्यू नहीं देगा तो क्या करेंगे, बी इंटू डी का क्यूब बाय 12 करेंगे, यहाँ पे दिया है। अब यहाँ पे देखिए आप जानते हैं मैक्सिमम Bending स्ट्रेस यूडीएल के केस में यहाँ पे आता है, सेंटर में कितना आता है, omega L square by eight आता है। आई आपको दिया है, वाई आप जानते हैं डी बाई टू या टी बाई टू होता है, तो वाई कितना हो गया, 150 हो गया। आपने Bending Equation की मदद ली, एम की जगह ये वैल्यू पुट कर दी, आई की वैल्यू दिया है वो यहाँ पे पुट कर दी। Maximum value of bending stress आपको दिया हुआ है और वाई आप जानते हैं that is D by two या टी बाई टू होता है, यहाँ पे आपने पुट कर दिया। इसको हम सॉल्व कर लेंगे, इसको हम सॉल्व कर लेंगे। इन दोनों को देखिए मैंने इक्वेट कर दिया और इसको मैंने सॉल्व कर लिया, तो you will get the value of omega. आपको uniformly distributed load per metre length आपको मिल जाएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर नाइन्थ। तो देखिए इस प्रॉब्लम में ये क्या कह रहा है, a square beam 20 mm into 20 mm in section and 2 metre long, इसकी लेंथ आपको दिया है 2 मीटर है, is supported at two ends. The beam fails when the load of 400 newton is applied at the center of the beam. जब यहाँ पे आप 400 न्यूटन का लोड लगाते हैं यहाँ पे, तो बीम आपकी फेल हो जाती है। What uniformly distributed load per meter length will break a cantilever of the same material 40 mm wide and 60 mm deep and 3 meter long. तो देखिए एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे जब यहाँ पे पॉइंट लोडिंग आप लगाते हैं, पॉइंट लोडिंग आप लगाते हैं 400 न्यूटन का, तो ये फेल हो जाती है। ठीक है, वो बोल रहा है कि यहाँ पे कितना यूडीएल आप लगाएँगे कैंटिलीवर में जिसके डायमेंशंस आपको दिया हुआ है कि ये फेल होगा, है ना। इसको फेल होने के लिए यूडीएल आप कितने का लगाएँगे ये हमको निकालना है। तो हम क्या करेंगे, देखिए दोनों का मटेरियल सेम है, मटेरियल सेम है, सेम मटेरियल बोला है, तो जितना bending स्ट्रेस इसमें लगेगा उतना ही bending स्ट्रेस इसमें लगेगा इसको फेल होने के लिए। अगर मटेरियल सेम है तो दोनों में bending स्ट्रेस की वैल्यू क्या आएगी, सेम आएगी, तब ये आपका क्या होगा, फेल होगा। तो इस केस में हम bending स्ट्रेस निकाल लेंगे, वही bending स्ट्रेस की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे इसमें ओमेगा निकालने के लिए। तो देखिए हम जानते हैं, क्या जानते हैं, Bending Equation हम जानते हैं M by I equal to sigma by Y is equal to E by R. तो यहाँ पे अगर एक पॉइंट लोडिंग बीच में लग रहा है और एक सिंपली सपोर्टेड बीम है तो मैक्सिमम bending मोमेंट इधर आता है, कितना आता है, डब्ल्यू एल बाई फोर आता है। ये डब्ल्यू एल बाई फोर क्यों आता है, क्योंकि यहाँ पे डब्ल्यू बाई टू आएगा रिएक्शन और यहाँ पे भी डब्ल्यू बाई टू आएगा रिएक्शन, और ये जो दूरी आपकी आएगी ये कितनी आएगी, एल बाई टू आएगी। तो जब डब्ल्यू बाई टू में एल बाई टू का मल्टीप्लाई करेंगे तो डब्ल्यू एल बाई फोर आपका आ जाएगा। तो ये मैक्सिमम bending मोमेंट आपको पहले निकालना पड़ेगा। तो मैक्सिमम bending मोमेंट कितना है, डब्ल्यू एल बाई फोर, ठीक। आई की वैल्यू निकालेंगे, that is B into D का क्यूब बाई ट्वेल्व। आपको बी और डी एक स्क्वायर बीम दिया है तो बी और डी आपका क्या है, बराबर दिया है, that is 20 और 20, तो 20 इंटू ट्वेंटी का क्यूब बाई ट्वेल्व कर दिया तो आई की वैल्यू आ गई। आप जानते हैं वाई क्या होता है, डी बाई टू होता है या टी बाई टू होता है, तो डी बाई टू, डी कितना है ट्वेंटी बाई टू करेंगे तो वाई आपका आ जाएगा। इन वैल्यू को मैंने क्या करा है, इन वैल्यू को मैंने Bending Equation में पुट कर दिया है। एम की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया है W L by four, I की वैल्यू जो हमने निकाली है वो मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा। सिग्मा हम निकालेंगे, bending स्ट्रेस निकालेंगे, वाई की वैल्यू कितनी आएगी, टेन आएगी। वाई की वैल्यू टेन क्यों आएगी, डी बाई टू करेंगे तो टेन आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए फिर मैंने W की वैल्यू पुट कर दी है, यहाँ पे मैंने लेंथ की वैल्यू पुट कर दी है और इस इक्वेशन को सॉल्व कर दिया इन दोनों को इक्वेट करके, तो ये आपकी bending स्ट्रेस की वैल्यू आ गई। मतलब अगर 150 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर का bending स्ट्रेस लगेगा इस मटेरियल पर तो ये मटेरियल क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। अब क्या है, दोनों केस में मटेरियल सेम है तो दोनों में bending स्ट्रेस क्या लगेगी, सेम लगेगी इसको फेल होने के लिए। अब सेकंड केस में देखिए फिर से हम Bending Equation की मदद लेंगे। अब यहाँ पे देखिए हमको m की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ठीक। M की वैल्यू इस केस में क्या आती है वो निकालने के लिए पहले हम यूडीएल का टोटल वेट निकालेंगे। यूडीएल का टोटल वेट कितना आएगा, that is omega into L. Omega क्या है होता है, it is weight per unit length होता है। एक यूनिट लेंथ पे वेट कितना है, ओमेगा। तो एल यूनिट पे वेट कितना होगा, ओमेगा इंटू एल होगा। और ये जो डिस्टेंस आएगा ये आपका कितना आएगा, एल बाई टू आएगा। तो देखिए यहाँ पे omega L into L by two करेंगे तो omega L square by two आ जाएगा। तो मैक्सिमम bending मोमेंट आपने देखा omega L square by two, I B D का क्यूब बाई ट्वेल्व। तो यहाँ पे डायमेंशंस अलग दी हुई है सेकंड केस में। बी और डी की वैल्यू देखिए 40 एम एम वाइड दिया है और 60 एम एम डीप दिया है। जो भी डीप रहता है इसका क्यूब करते हैं, जो डीप रहता है उसका आधा करते हैं, क्या निकालने के लिए, वाई निकालने के लिए। तो यहाँ पे मैंने आई की वैल्यू निकाली, बी डी का क्यूब बाई ट्वेल्व, डी कितना है साठ है, बी कितना है चालीस है, इससे आपका आई आ जाएगा। वाई कितना होगा, डी बाई टू करेंगे तो वाई आपका थर्टी आ जाएगा। अब Bending Equation में ये वैल्यू मैं पुट कर दूंगा, m की जगह omega L square by two put कर दिया। आई की वैल्यू आप निकाल चुके हैं ऊपर वाली इक्वेशन से, ये आपका आई की वैल्यू है। सिग्मा bending स्ट्रेस की वैल्यू आप पहले निकाल चुके हैं इस वाले केस से। दोनों ही केस में किसकी वैल्यू सेम रहेगी, सिग्मा की वैल्यू सेम रहेगी, 150 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर यहाँ पे पुट कर देंगे। Y क्या होगा, d by two, sixty by two करा तो y आपका आ गया थर्टी। इन, इन दोनों को अपन इक्वेट कर लेंगे यहाँ पे और इसको सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of omega. जब ओमेगा आपका पॉइंट एट न्यूटन पर एम एम स्क्वायर रहेगा तो ये वाला बीम आपका क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा आपका, ठीक। तो ध्यान रखिएगा अगर दोनों में मटेरियल सेम है तो सेम bending स्ट्रेस की वैल्यू दोनों में आएगी। तो इससे bending स्ट्रेस की वैल्यू निकाल के मैंने इस वाले केस में पुट कर दिया तो you will get the value of omega. चलिए फिर हम कर देखते हैं अगले प्रॉब्लम को। अब हम प्रॉब्लम नंबर टेन देखते हैं।
तो देखिए इस प्रॉब्लम में a beam is a beam is simply supported and carries a uniformly distributed load of 40 kilonewton per meter, runs over the same span. The section of the beam is rectangular having the depth. Depth देखिए आपको 500 mm दिया है। If the maximum stress in the material of the beam आपको दिया हुआ है, I की वैल्यू भी आपको दिया हुआ है। Find the span of the beam. हमको बीम की क्या निकालना है, स्पान निकालना है, लेंथ निकालना है। ठीक, तो देखिए अगर एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लगता है तो मैक्सिमम Bending मोमेंट की वैल्यू कितनी आती है, omega L square by eight आती है। हम जानते हैं W is equal to क्या होता है, ओमेगा एल होता है। तो यहाँ पे ओमेगा एल स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं, डब्ल्यू एल भी लिख सकते हैं। Y की वैल्यू आप जानते हैं डी बाई टू करते हैं या टी बाई टू करते हैं, तो D आपको दिया है 500, 500 बाई टू कर देंगे तो Y आपका आ जाएगा। अब Bending Equation क्या है, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. M की वैल्यू देखिए यहाँ पे मैंने पुट कर दी omega L square by eight. I की वैल्यू आपको प्रॉब्लम में दिया है, यहाँ पे पुट कर देंगे। मैक्सिमम Bending स्ट्रेस की वैल्यू आपको प्रॉब्लम में दिया है, वो यहाँ पे हम पुट कर देंगे। Y की वैल्यू आप जानते हैं d बाई टू होता है, d बाई टू यहाँ पे पुट कर देंगे। इन दोनों को अपन इक्वेट करके इसको सॉल्व कर लेंगे। इसमें क्या दिया है, ओमेगा की वैल्यू भी आपको दिया हुआ था। ओमेगा कितना दिया था, 40 किलो न्यूटन पर मीटर या 40 न्यूटन पर एमएम। किलो क्या होगा, 1000 हो जाएगा, और मीटर को एमएम में कन्वर्ट कर लेंगे तो नीचे भी 1000 आपका आ जाएगा। तो किलो वाला 1000 मीटर वाले 1000 से कट जाएगा, तो उसको हम 40 न्यूटन पर एमएम भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए 40 मैंने पुट कर दिया, तो इसको सॉल्व करने पर you will get the value of length L आ जाएगा। फिर हम आगे बढ़ते हैं, प्रॉब्लम नंबर इलेवेंथ। इस प्रॉब्लम में दो पार्ट हैं। पहला पार्ट में बोल रहा है a timber beam of rectangular section is to support a load of 20 kilo newton uniformly distributed over a span of 3.6 metre. When beam is simply supported, देखिए ये सिंपली सपोर्टेड बीम है। If the depth of the section is twice the width, d is equal to 2b and the stress in the timber is not to exceed 7 newton per mm square, find the dimension of the cross section. इनके डायमेंशन निकालना है। सेकंड में बोल रहा है how would you modify the cross section of the beam if it carries a concentrated load of 20 kilonewton at the center with the same ratio of width and depth. ठीक, तो पहले पे तो यूडीएल लग रहा है 3.6 मीटर पे, जिस उस यूडीएल का टोटल वेट कितना है 20 किलो न्यूटन का है। ठीक, तो अपन दोनों की दोनों केस में डायमेंशन निकालते हैं। ठीक, पहला केस देखते हैं। पहला केस देखिएगा, इसमें ये यूडीएल लग रहा है, इस यूडीएल का वेट कितना दिया है, 20 किलो न्यूटन, पूरे यूडीएल का वेट है। ठीक, तो, तो अगर सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लगेगा तो मैक्सिमम Bending मोमेंट आपका यहाँ पे आएगा। ये मैक्सिमम Bending मोमेंट किसके कारण आता है, एक तो ये जो आर टू वाली रिएक्शन लग रहा है उसके कारण आता है, सेकंड इतना जो यूडीएल इसके राइट साइड लग रहा है वो भी यहाँ पे क्या करता है, Bending मोमेंट प्रोड्यूस करता है। तो इन दोनों के कारण कितना आएगा, omega L square by eight. आप जानते हैं W इज इक्वल टू क्या होता है, ओमेगा एल होता है। तो आप क्या करेंगे, ओमेगा एल को क्या लिख देंगे, W लिख देंगे, डब्ल्यू एल बाई एट आप लिख देंगे। यहाँ पे आपको दिया है D is equal to two B, it is given in the problem. आप जानते हैं Y क्या होता है, D बाई टू होता है, और डी ए बराबर कितना है, टू बी है। तो D की जगह टू बी आपने पुट कर दिया, टू बी बाई टू कर देंगे तो ये B आ जाएगा। अब I जानते हैं B इंटू डी का क्यूब बाई ट्वेल्व या B इंटू थिकनेस का क्यूब बाई ट्वेल्व हमको करना रहता है। तो D बराबर कितना है आपका, टू बी है, यहाँ पे टू बी आप पुट कर देंगे तो I की वैल्यू भी आपको B के टर्म में मिल जाएगा। Y भी B के टर्म में है और I भी B के टर्म में है। हमको डायमेंशन निकालना है, B निकालना है और D निकालना है। हम क्या करेंगे, हम Bending Equation की मदद लेंगे। Bending Equation क्या कहता है, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. ये M की वैल्यू है यूडीएल के केस में, सिंपली सपोर्टेड बीम और यूडीएल के केस में M की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिया। I की वैल्यू आप निकाल चुके हैं अभी अभी, I कितना निकाला, eight into B to the power four upon twelve. Sigma maximum stress की वैल्यू कितना दिया, that is seven newton per M M square, यहाँ पे पुट कर देंगे। और Y देखिए B के जितना यहाँ पे आप निकाल चुके हैं। अब देखिए यहाँ पे ओमेगा एल स्क्वायर को मैंने क्या लिख दिया, डब्ल्यू एल लिख दिया, और डब्ल्यू टू पूरे यूडीएल का वेट आपको दिया हुआ है, पूरे यूडीएल का वेट कितना दिया है, ट्वेंटी किलो न्यूटन आपको प्रॉब्लम में दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए twenty kilo newton uniformly distributed over a span of three point six metre. तो पूरे यूडीएल का वेट डब्ल्यू दिया हुआ है, ट्वेंटी किलो न्यूटन दिया है, इसलिए ट्वेंटी थाउजेंड लिख दिया। Distance six point three point six metre में दिया, इसको मैंने एम एम में ले लिया और यहाँ पे सारी वैल्यूज मैं पुट कर चुका हूँ। पुट करने के बाद इन दोनों इक्वेशन को मैं इक्वेट करके सॉल्व कर लूंगा तो you will get the value of B. B कितना आ जाएगा, one twenty four point five M M. अब अगर आपका बी निकल गया, बी में टू का मल्टीप्लाई आप कर दीजिए तो आपका डी निकल के आ जाएगा, दैट इज 249 mm आ जाएगा। ये केस किस केस के लिए है, जब सिंपली सपोर्टेड बीम पे पूरे रीजन में क्या लग रहा था, यूडीएल लग रहा था, तो आपके बी और डी ये आया। इसमें सेकंड पार्ट भी है।
सेकंड पार्ट में क्या है, यूडीएल नहीं लग रहा है, 20 किलो न्यूटन का क्या लग रहा है, पॉइंट लोडिंग लग रहा है बीच में। तो उस केस में m की वैल्यू आपकी चेंज हो जाएगी, m की वैल्यू कितनी आ जाएगी, डब्ल्यू एल बाई फोर आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम bending मोमेंट मिलेगा डब्ल्यू एल बाई फोर। उसने दिया है d बराबर टू बी, प्रॉब्लम में दिया है, और हम जानते हैं y equal to D by two होता है, तो d की जगह टू बी पुट कर देंगे तो y की वैल्यू आपकी b आ जाएगी। I निकालना पड़ेगा, I क्या होगा, b d का क्यूब बाई ट्वेल्व। हम जानते हैं d बराबर कितना होता है, टू बी होता है, यहाँ पे पुट कर देंगे तो I की वैल्यू आ जाएगा। इस प्रॉब्लम में जब हम Bending Equation को लेंगे तो m की वैल्यू कितना लेंगे, that is W L by four लेंगे। W देखिए 20 किलो न्यूटन आपको दिया है, लेंथ आपको 3.6 मीटर दिया है, mm में ले लिया, बाई फोर कर दिया। स्ट्रेस की वैल्यू भी आपको प्रॉब्लम में दिया है, that is 7 newton per M M square. तो ये एक इक्वेशन बन गई b के टर्म में। हम जब इन दोनों को इक्वेट करके इसको सॉल्व करेंगे तो you will get the value of B, आपको इतना मिल जाएगा। ये b की वैल्यू आप यहाँ पे पुट कर देंगे, b की वैल्यू, तो आपके d की वैल्यू इतना निकल के आ जाएगा। तो हमें क्या याद रखना है, m की वैल्यू। M की वैल्यू इस केस में क्या है, m की वैल्यू आपने देखा था ऊपर जब सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लग रहा था, तो इस केस में m की वैल्यू क्या है। कई केस में हमको m की वैल्यू निकालनी पड़ती है, इसमें तो अगर आपने रटा हुआ है तब भी काम चल जाएगा। तो वो वाला केस हम आगे देखते हैं। अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर ट्वेल्थ। देखिए काफी अच्छा प्रॉब्लम है। A timber beam of rectangular section of length 8 meter is simply supported. The beam carries a UDL of 12 kilonewton per meter, runs over the entire length and a point load of 10 kilonewton at 3 meter from the left, left support. If the depth is 2 times the width, देखिए d बराबर 2 भी आपको दिया हुआ है प्रॉब्लम में, 2 times the width and the stress in the timber is not to exceed 8 newton per mm square. Stress इससे ज्यादा नहीं बढ़नी चाहिए। Find the suitable dimension of the section. इसके डायमेंशंस आपको निकालना है, बी और डी निकालना है। उसने बोल दिया डी बराबर two B given in the problem. हम जानते हैं वाई कितना होगा, डी बाई टू होगा। डी की जगह टू बी पुट कर देंगे तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बी के जितना आ जाएगी। अब मेहनत किसमें पड़ेगी हमको, ये एम की वैल्यू निकालने के लिए maximum value of bending moment हमको निकालना पड़ेगा। तो देखिए हमने जो केसेस किया है जिसके लिए हमने रटा है, अगर एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे पॉइंट लोडिंग लग रहा है इसके लिए आपने रटा है, एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लग रहा है, इसके लिए भी आपने निकाल के रट लिया है। एक, एक कैंटिलीवर है जिसपे पॉइंट लोडिंग लग रहा है, इसके लिए आप जानते हैं मैक्सिमम Bending मोमेंट यहाँ पे आएगा, ये भी आपने रट लिया है। एक कैंटिलीवर है जिसपे यूडीएल लग रहा है, इसका Bending मोमेंट इस पॉइंट पे जो आएगा वो भी आपने निकाल के रट लिया है। लेकिन इसमें तो नहीं रटा है, लेकिन आपने शियर फोर्स और Bending मोमेंट डायग्राम मैकेनिक्स में आप पढ़ चुके हैं, तो उसकी मदद से हम क्या करेंगे, इस पे मैक्सिमम Bending मोमेंट निकालेंगे। तो देखिए मैक्सिमम Bending मोमेंट कहाँ पे आता है, जहाँ पे शियर फोर्स की वैल्यू क्या आती है, जीरो आती है। अब शियर फोर्स की वैल्यू अपने को निकालना है तो पहले आर ए और आर बी की वैल्यू निकालना पड़ेगा, ये कितना आएगा। तो आर बी निकालना है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे मोमेंट लेंगे, यहाँ पे टेन का मोमेंट लेंगे तो वो कैसा आएगा, क्लॉकवाइज। पूरे यूडीएल का मोमेंट लेंगे तो पूरे यूडीएल का पहले वेट निकालना पड़ेगा। पूरे यूडीएल का वेट कितना आएगा, देखिए ये किलो न्यूटन पर मीटर में है, तो किलो को पहले मैं क्या बना, किलो न्यूटन को न्यूटन बना देता हूँ। पूरे यूडीएल का वेट कितना आएगा, दैट इज ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एट, ये टोटल वेट आएगा इसका। इसका भी मोमेंट यहाँ पे लेना पड़ेगा, तो ये जो डिस्टेंस आएगा ये आपका कितना आएगा, फोर मीटर आएगा। ये आपने सपोर्ट रिएक्शन पढ़ा था मैकेनिक्स में, उसके कंसेप्ट मैंने लगाया। तो टेन किलो न्यूटन का मोमेंट यहाँ पे लेंगे तो टेन किलो न्यूटन का न्यूटन में लिखा मैंने टेन थाउजेंड इंटू क्या लिखा मैंने थ्री, तो ये टेन किलो न्यूटन का मोमेंट यहाँ पे आ गया। यूडीएल का मोमेंट ये भी आपको क्लॉकवाइज मिल रहा है, इसका मोमेंट कितना लिखेंगे ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एट, तो यूडीएल का वेट हुआ इंटू फोर करेंगे तो यूडीएल का भी मोमेंट आपको इस पॉइंट पे मिल जाएगा। और आरबी का मोमेंट देखिए ये आपको एंटी क्लॉकवाइज नजर आ रहा है। तो मैंने sigma M equal to zero कर दिया, तो इस इक्वेशन से आपके आरबी की वैल्यू निकल गई। अब आपने कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम की अगली कंडीशन लगाई, sigma V equal to zero, ऊपर लगने वाले forces that is R A plus R B, नीचे कितना लग रहा है टेन किलो न्यूटन प्लस यूडीएल का टोटल वेट। यूडीएल का टोटल वेट कितना आएगा, दैट इज ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एट। तो देखिए ऊपर कितना लग, नीचे कितना लग रहा है टेन थाउजेंड और नीचे कितना लग रहा है ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एट, तो ऊपर लगने वाले माइनस नीचे लगने वाले इक्वल टू जीरो कर दिया। इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आपने आर ए और आर बी की वैल्यू निकाल ली। हमें क्या करना है, maximum value of bending moment निकालना है। तो Bending मोमेंट मैक्सिमम कहाँ पे आएगा, जहां पे शियर फोर्स की वैल्यू क्या आएगी, जीरो। तो देखिए शियर फोर्स की वैल्यू कहाँ पे जीरो आ रही है, इन दोनों के बीच में जीरो आ रही है। ठीक है, आपने शियर फोर्स और Bending मोमेंट डायग्राम बनाना सीखा है। तो हम बोल रहे हैं कि यहां से एक्स मीटर पे शियर फोर्स की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आ रही है। ठीक, तो पहले हमको ये एक्स निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे शियर फोर्स की वैल्यू जीरो किसके कारण आ रही है, पहले हम ये समझे। मान लीजिए यहाँ पे shear force की वैल्यू कितनी आ रही है, जीरो आपकी आ रही है। कहाँ से? यहाँ से एक्स मीटर पे। तो यहाँ पे shear force जीरो कौन प्रोड्यूस कर रहा है? एक तो एक्स मीटर पे जो यूडीएल लग रहा है वो प्रोड्यूस कर रहा है, और सेकंड आपका क्या कर रहा है, आरबी कर रहा है। एक्स मीटर पे जो यूडीएल लग रहा है वो यहाँ पे कितना shear force produce कर रहा है, that is twelve x के जितना shear force produce कर रहा है। ठीक है, ये किलो न्यूटन में है तो इसको न्यूटन में लिख देता हूं मैं, ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एक्स के जितना ये यहाँ पे shear force produce कर रहा है। और ये कितना कर रहा है, आरबी, आरबी के जितना। एक को प्लस ले लेंगे, एक को माइनस ले लेंगे, ये दोनों मिलके यहाँ पे कितना shear force produce कर रहे हैं, जीरो कर रहे हैं। यहाँ पे चूंकि shear force आपका जीरो प्रोड्यूस हो रहा है इसलिए यहाँ पे bending मोमेंट क्या मिलेगा आपको, मैक्सिमम मिलेगा। तो देखिए shear force will be zero at a distance x from B. तो देखिए ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एक्स, ये जो एक्स मीटर पे जो यूडीएल लग रहा है वो यहाँ पे इतना shear force produce कर रहा है, आरबी कितना कर रहा है, minus RB equal to zero. इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे, आरबी की वैल्यू देखिए यहाँ पे आप पुट कर देंगे तो x की वैल्यू निकल के आ जाएगी। मतलब यहाँ से इतने दूरी पर कितने 4.3125 मीटर पे यहाँ पे shear force कितना मिलेगा, जीरो। अब इस पॉइंट पे bending मोमेंट आपको मैक्सिमम मिलेगा। अब मैक्सिमम कितना मिलेगा ये हमें निकालना पड़ेगा। तो इस पॉइंट पे देखिए मैं bending मोमेंट निकाल रहा हूं, तो यहाँ पे bending मोमेंट कौन प्रोड्यूस करेगा, एक तो आरबी करेगा और सेकंड इसके राइट साइड जो यूडीएल लग रहा है एक्स मीटर पे वो यहाँ पे bending मोमेंट प्रोड्यूस करेगा। ये यहाँ पे कितना bending मोमेंट प्रोड्यूस करेगा, तो उसके लिए पहले मैं यूडीएल का टोटल वेट निकालूंगा। एक्स मीटर पे जो यूडीएल लग रहा है उसका टोटल वेट आएगा ट्वेल्व थाउजेंड इंटू एक्स। ये यहाँ पे bending मोमेंट प्रोड्यूस करेगा तो इसका मोमेंट यहाँ पे लेना पड़ेगा, तो ये डिस्टेंस कितना आएगा, that is x by two. तो आरबी यहाँ पे bending मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है, आरबी इंटू एक्स, ये मैंने लिखा। और ये जो यूडीएल इसके राइट साइड जो लग रहा है वो यहाँ पे bending मोमेंट प्रोड्यूस कर रहा है minus twelve thousand into x, ये तो यूडीएल का टोटल वेट हुआ, इंटू एक्स बाई टू। इन दोनों का मोमेंट यहाँ लेना है। मोमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। यहाँ पे आप आरबी और एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। एक्स की वैल्यू आपने निकाला है कहाँ पे, एक्स की वैल्यू 4.3125 मीटर है। यहाँ पे shear force की वैल्यू कितनी है, जीरो। तो एम की वैल्यू ये आपकी निकल के आ जाएगी न्यूटन मीटर में। आपने एम निकाल लिया, आपको आई निकालना पड़ेगा। आप जानते हैं आई क्या होता है, बी इंटू डी का क्यूब बाय ट्वेल्व, डी बराबर टू बी आपको प्रॉब्लम में दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप पुट कर देंगे तो you will get the value of I eight into B to the power four by twelve. तो यहाँ पे आपको शियर फोर्स और bending मोमेंट डायग्राम के कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए, तभी आप क्या कर पाएंगे, मैक्सिमम bending मोमेंट इस तरीके के प्रॉब्लम में निकाल पाएंगे। आपके सपोर्ट रिएक्शन के भी कंसेप्ट क्लियर हो, होना चाहिए, तभी आप आर ए आर बी निकाल पाएंगे, तभी ये प्रॉब्लम आप आगे कर पाएंगे। तो आपने एम निकाल लिया, आपने आई निकाल लिया, आपने वाई बराबर बी निकाल लिया है। अब ये मैं क्या करूंगा, Bending Equation में ये वैल्यू मैं पुट कर दूंगा। एम की वैल्यू मैं यहाँ पे मैंने पुट कर दिया, आई की वैल्यू मैंने यहाँ पे पुट कर दिया, वाई की वैल्यू मैंने यहाँ पे पुट कर दिया, सिग्मा की वैल्यू आपको दिया है 8 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लेंगे इस इक्वेशन को, इन दोनों को इक्वेट करके, तो you will get the value of B. हम जानते हैं डी बराबर टू बी, डी बराबर टू बी है, बी की वैल्यू यहाँ पे आप पुट कर दीजिएगा तो डी की वैल्यू आपकी निकल के आ जाएगी। लेकिन हमें सपोर्ट रिएक्शन और shear force bending moment diagram, centre of gravity और मोमेंट ऑफ इनर्शिया टॉपिक आना चाहिए, तभी ये वाला प्रॉब्लम हमें समझ में अच्छे से आ पाएगा। ओके, अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर थर्टींथ। देखिए इसमें क्या बोल रहा है, a rolled steel joist of I section carries a UDL of 40 kilo newton per metre run over a span of 10 metre. Calculate the maximum stress produced during bending. तो देखिए एक, अ, अ, स्टील का जॉइस्ट है जिसका जो I section का है, देखिए I section का है मतलब उसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया कैसा है, आई है। आपको क्या करना है, मैक्सिमम bending स्ट्रेस निकालना है। तो देखिए आप जानते हैं कि ये फ्लेंज होता है, इट इज फ्लेंज, ठीक है, इसको अपर फ्लेंज बोलते हैं, इसको लोअर फ्लेंज बोलते हैं, और ये बीच में क्या होता है, वेब होता है, ठीक। तो देखिए अपर फ्लेंज और लोअर फ्लेंज के डायमेंशन आपको सेम नजर आ रहा है, तो ये सिमेट्रिकल है एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट और वाई वाई के अबाउट भी है। ये एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट भी सिमेट्रिकल है और वाई वाई एक्सिस के अबाउट भी सिमेट्रिकल है, मतलब इसकी सीजी इसके सेंटर में लाई करेगी यहाँ पे, तो इसके सीजी से इसका न्यूट्रल एक्सिस पास होके जाएगा। तो न्यूट्रल एक्सिस कहाँ से पास होके जाता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास होके जाता है। कब जाता है, जब बीम के मटेरियल हुक्स लॉ को फॉलो करें और लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कोई भी फोर्सेस न लगे, तब बीम, तब क्या होता है, न्यूट्रल एक्सिस इसके सीजी से पास होके जाता है। तो देखिए ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, तो देखिए न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर जितना पोर्शन आ रहा है उतना न्यूट्रल एक्सिस के नीचे आ रहा है। ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसका मतलब ऊपर क्या आएगा, कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आएगा, नीचे क्या आएगा, टेंसाइल bending स्ट्रेस आएगा। तो जितना कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आएगा उतना ही टेंसाइल bending स्ट्रेस आएगा।
तो हमें तो मैक्सिमम स्ट्रेस निकालना है bending के कारण, तो हमें Bending Equation की मदद लेनी पड़ेगी। तो हमें आई की जरूरत पड़ेगी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया की जरूरत पड़ेगी। तो देखिए पहले मैं इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालूंगा, किस एक्सिस के अबाउट निकालूंगा, न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट निकालूंगा। ठीक, देखिएगा न्यूट्रल एक्सिस आपको नजर आ रही है, ये आपकी न्यूट्रल एक्सिस है। इसके अबाउट अगर आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो आप क्या करेंगे, पहले ऊपर वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, ऊपर वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस। आपने पढ़ा है मैकेनिक्स में कि अगर ये आपका रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल के इस साइड को मैंने बी बोला है, इस साइड को मैंने डी बोला है। अगर इस रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के ओर निकालना है तो ये डी को काट रहा है, हम डी का क्यूब करेंगे तो इस एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा बी डी का क्यूब बाय ट्वेल्व। अगर इस रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के ओर निकालना है तो ये बी को काट रहा है, हम बी का क्यूब करेंगे, हम लिखेंगे डी इंटू बी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। तो देखिए ये जो रेक्टेंगल है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के अबाउट निकालना है। इसने 20 को काटा, मैं 20 का क्यूब करूंगा तो इस एक्सिस का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा 200 इंटू ट्वेंटी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। ठीक, तो यहाँ पे देखिए मैंने लिखा है 200 इंटू ट्वेंटी का क्यूब डिवाइडेड बाय ट्वेल्व, लेकिन मुझे तो न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो इस एक्सिस को इस पे मुझे शिफ्ट करना पड़ेगा, मतलब इन दोनों के बीच में पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाना पड़ेगा। हम जानते हैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम कहता है I K K, I K K is equal to I G plus A H square plus A H square. तो आई जी तो आप निकाल चुके हैं, ए मतलब इसका एरिया, इसका एरिया कितना होगा 200 इंटू ट्वेंटी होगा। एच क्या होगा, इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी, इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी को हम क्या बोलेंगे, एच बोलेंगे। तो देखिए ये टोटल कितना है, 360 है, 360 का आधा कर दीजिए 180 आ जाएगा, 180 में आप 10 जोड़ दीजिए तो 190 आ जाएगा, तो एच आपने लिख दिया 190 का होल स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पे एक अपर फ्लेंज है, एक लोअर फ्लेंज है। जितना अपर फ्लेंज का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आएगा, उतना ही लोअर फ्लेंज का भी moment of inertia neutral axis के अबाउट आएगा। तो मैंने पहले अपर फ्लेंज का moment of inertia neutral axis के अबाउट निकाला, फिर उसमें मैंने 2 का मल्टीप्लाई कर दिया, तो इन दोनों का moment of inertia neutral axis के अबाउट आ गया।
अब हमें क्या करना है, ये जो बीच वाला रेक्टेंगल आपको नजर आ रहा है इसका भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपको न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट निकालना है, इस लाल वाले एक्सिस के अबाउट निकालना है। तो बीच वाले रेक्टेंगल को ध्यान से देखिए, ये आपका रेक्टेंगल है, ये आपका रेक्टेंगल है, इसकी ये साइड कितना है 360। तो इस एक्सिस ने 360 वाले साइड को काटा है और इसकी ये जो चौड़ाई है ये कितना है 10। तो आप कितना लिखेंगे, 10 इंटू थ्री सिक्सटी का क्यूब बाय ट्वेल्व, 10 इंटू थ्री सिक्सटी का क्यूब बाय ट्वेल्व। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है बीच वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे तो आई की वैल्यू आ जाएगी, न्यूट्रल एक्सिस के बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया इन तीनों रेक्टेंगल का निकल के आ जाएगा, जो कि आपका इतना है। ये जो मैं चीज पढ़ाया है आप इसके लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लेक्चर मेरे देखिएगा तो उसमें आपको ये कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अब हमें क्या निकालना है, bending स्ट्रेस इसमें निकालना है। तो देखिए इसमें क्या लग रहा था, एक सिंपली सपोर्टेड बीम में यूडीएल लग रहा था 40 किलो न्यूटन पर मीटर का, और देखिए इसका जो क्रॉस सेक्शनल एरिया वो आई टाइप का है, ये देखिए आई शेप है यहाँ पे, ठीक। तो इसके ऊपर आपका क्या लग रहा था, यूडीएल लग रहा था, ठीक। तो ये बीम आपकी इस तरीके से बेंड होती है, बीम आपकी इस तरीके से यहाँ पे बेंड होती, ठीक। अब हम क्या करेंगे, Bending Equation की मदद लेंगे, M by I equal to sigma by Y equal to E by R. तो जब सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लगता है तो मैक्सिमम bending मोमेंट बीच में मिलता है, वो कितना मिलता है, that is omega L square by eight मिलता है। ये आपने शियर फोर्स और bending मोमेंट डायग्राम में पढ़ा था। तो ये एम की वैल्यू हमने यहाँ पे पुट कर दिया, आई की वैल्यू अभी अभी आपने निकाल लिया है, ये लिख लिया। स्ट्रेस निकालना है, वाई कितना होगा, D by two, D by two ये, ये वाली दूरी लीजिए या ये वाली लीजिए। ऊपर आपका क्या आएगा, कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आएगा, और यहाँ पे क्या आएगा, टेंसाइल bending स्ट्रेस आएगा। तो देखिए वाई आपका कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। 200 क्यों होगा, ये 180 है, 180 में 28 कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 200। हम इसको सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of sigma. अब हम प्रॉब्लम नंबर 14 देखते हैं। इस प्रॉब्लम में बोल रहा है an I section is simply supported over a span of 12 metre. If the maximum permissible bending stress आपको दिया हुआ है, what concentrated load can be carried at a distance of 4 metre from one support. ठीक, प्रॉब्लम पे आते हैं।
तो देखिए ये इस वाले एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिकल आपको नजर आ रहा है, मतलब इसकी सीजी बीच में लाई करेगी, ठीक। तो इस प्रॉब्लम को करने के लिए सबसे पहले हम इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लेते हैं, जिसकी जरूरत हमको पड़ती है इस एक्सिस के अबाउट। इस एक्सिस के अबाउट निकालना है तो पहले हम क्या करेंगे, ऊपर वाले रेक्टेंगल का एमआई इसके अबाउट निकालेंगे, इसके अबाउट निकालेंगे, फिर इस पर शिफ्ट करेंगे। तो इसने किसको काटा, इसको काटा, तो इसका क्यूब करेंगे। बी डी का क्यूब बाय ट्वेल्व होता है, तो आपने लिखा हंड्रेड इंटू इलेवन पॉइंट फाइव का होल क्यूब बाय ट्वेल्व। अब इसको यहाँ पे आप शिफ्ट कर लेंगे तो आप जानते हैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे इन दोनों के बीच में। I K K is equal to I G plus A H square. तो देखिए ये तो आई जी हो गया, I G plus A H square करना है, ए एच स्क्वायर ये एरिया हो गया। एरिया मतलब इस वाले रेक्टेंगल का एरिया हंड्रेड इंटू इलेवन पॉइंट फाइव, H मतलब इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की डिस्टेंस। अब इसमें ये इक्वेशन बना दिया, नीचे वाले रेक्टेंगल का भी एमआई आपको निकालना पड़ेगा इसके अबाउट, तो इसको भी आपको इस पे शिफ्ट करना पड़ेगा निकाल के। तो मैंने क्या करा, इसी में टू का मल्टीप्लाई कर दिया, तो ऊपर वाले का भी एमआई इसके अबाउट आ गया, नीचे वाले रेक्टेंगल का भी एमआई इसके अबाउट आ गया। अब बीच वाले रेक्टेंगल का भी एमआई निकालना है इस लाल वाले एक्सिस के अबाउट, न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट। तो देखिए लाल वाले एक्सिस ने किसको काटा, टू ट्वेंटी, टू हंड्रेड एंड टू को काटा, और इसकी ये जो डायमेंशन है ये कितनी है, सेवन पॉइंट फाइव। तो आप लिखेंगे seven point five into two hundred two का होल क्यूब बाय ट्वेल्व। इसको सॉल्व कर लेंगे तो आई की वैल्यू आ जाएगी, न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। ये हमने मैकेनिक्स में पढ़ा था, इसको अभी मैंने काफ़ी फास्ट समझाया है क्योंकि हम Strength of Materials का प्रॉब्लम कर रहे हैं, उसमें इसकी ज़रूरत है। आप, आप इसको आराम से मोमेंट ऑफ इनर्शिया का लेक्चर देख के समझिएगा। तो देखिए यहाँ पे कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा, क्योंकि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है। तो जितना कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा उतना ही टेंसाइल आएगा, और दोनों निकालने के लिए वाई दूरी कितना लेना है, हंड्रेड एंड ट्वेल्व पॉइंट फाइव, क्योंकि ये डिस्टेंस कितना आएगा, हंड्रेड एंड ट्वेल्व पॉइंट फाइव आपका आएगा। क्यों आएगा, क्योंकि ये कितना आएगा, एक सौ एक एम एम आएगा। एक सौ एक एम एम में इतना आप ऐड कर देंगे इलेवन पॉइंट फाइव एम एम, तो इतना आपका निकल के आ जाएगा। अब इसमें देखिए आपका ये लोड अपने को निकालना है कि यहाँ पे लोड आप कितना लगाएंगे। Bending स्ट्रेस की वैल्यू आपको दिया हुआ है, ये लोड कहाँ पे लग रहा है, ए, ए से फोर मीटर पे लग रहा है, और पूरा स्पान कितना दिया है, फोर, ये ट्वेल्व मीटर आपको दिया हुआ है। तो पहले हमें आर ए आर भी निकालना पड़ेगा, तो उसके लिए हम, हमने सपोर्ट रिएक्शन मैकेनिक्स में पढ़ा है, उसके कंसेप्ट लगाएंगे। तो देखिए आर बी निकालना है, यहाँ पे मैं मोमेंट लूंगा, W का मोमेंट यहाँ लूंगा तो ये आपको क्लॉकवाइज नजर आ रहा है, आरबी का मोमेंट आर ए पे लूंगा तो ये आपको एंटी क्लॉकवाइज नजर आ रहा है। तो मोमेंट क्या होता है, force into perpendicular distance, that is W into four minus R B into twelve equal to zero. तो यहां से आरबी आ जाएगा। इसके बाद आपने कंडीशन ऑफ इक्विलिब्रियम की सेकंड इक्वेशन की मदद ली, दैट इज ऊपर लगने वाले फोर्सेस माइनस नीचे लगने वाले फोर्सेस इक्वल टू जीरो। तो आर ए और आर बी ऊपर लग रहा है, डब्ल्यू कहाँ लग रहा है, नीचे लग रहा है, इसको माइनस करा इक्वल टू जीरो। इन दोनों को आप सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of R A and R B की वैल्यू आपको मिल जाएगी। अब देखिए हमको मैक्सिमम Bending मोमेंट निकालना है, तो मैक्सिमम Bending मोमेंट आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ पे आपको मैक्सिमम Bending मोमेंट मिलेगा। आप जब इसका शेयर फोर्स और Bending मोमेंट डायग्राम बनाएंगे, जो कि आपने मैकेनिक्स में सीखा है, तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको मैक्सिमम Bending मोमेंट मिलेगा। ये निकालने के लिए आइदर आप आरबी का मोमेंट इस पॉइंट पे लीजिए, आरबी इंटू एट कर दीजिए तब भी निकल आ जाएगा, या आर ए इंटू फोर कर दीजिए तब भी मैक्सिमम Bending मोमेंट यहाँ पे सी पॉइंट पे निकल के आ जाएगा, जो कि सेम आएगा। तो देखिए मैंने आर बी इंटू एट करा, आर बी की वैल्यू आपने निकाली, W by three into eight करा, तो मैक्सिमम Bending मोमेंट आपका निकल के आ गया। लेकिन आपको तो ये डब्ल्यू निकालना है, हम Bending Equation की मदद लेंगे। M by I equal to sigma by Y equal to E by R. M की वैल्यू आपने निकाला, मैक्सिमम Bending मोमेंट आपने इस पॉइंट पे निकाला, कितना निकाला, W by three into eight. अब यहां पे, यहां पे आई की value, I is the moment of inertia, I is the moment of inertia, moment of inertia देखिए यहां पे आप कैलकुलेट कर चुके हैं, आई की वैल्यू यहां पे आप लोग कैलकुलेट कर चुके हैं, ठीक है। आई सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया, आई की वैल्यू आप यहां पे पुट कर देंगे, सिग्मा, सिग्मा की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दिया है 80 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, तो यहाँ पे 80 आपने पुट कर दिया। वाई की वैल्यू आप जानते हैं, न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की जो दूरी रहती है उसको वाई बोलते हैं। तो यहाँ पे ये सिंपली सपोर्टेड बीम में जितना कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस के लिए वाई की वैल्यू आएगी उतना ही टेंसाइल Bending स्ट्रेस के लिए वाई की वैल्यू दोनों सेम आएगी। ये देखिए ये वाई की वैल्यू है, ये भी हम क्या करेंगे अपनी इक्वेशन में पुट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सारी वैल्यूज पुट कर दी है। एक चीज और, यहाँ पे ये जो थाउजेंड का हमने मल्टीप्लाई करा है, यहाँ पे, यहाँ पे ये देखिए मीटर में दिया है, ये भी मीटर में दिया है, तो मैक्सिमम Bending मोमेंट आपकी जो यूनिट आएगी ये किस में आएगी, न्यूटन मीटर में आएगी। मुझे किस में लिखना है, न्यूटन एमएम में लिखना है, इसलिए मैंने यहाँ पे थाउजेंड का इंटू करा है।
एम एम में क्यों लेना है? क्योंकि स्ट्रेस की वैल्यू भी देखिए आपको किसमें दिया हुआ, स्ट्रेस भी एम एम में दिया है, इसलिए इसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, एम एम में लेना पड़ेगा। जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of W. अब हम देखते हैं प्रॉब्लम नंबर फिफ्टींथ। तो देखिए क्या बोल रहा है, a cast iron bracket subjected to bending has a cross section of I form with unequal flange. देखिए अपर फ्लेंज के डायमेंशन अलग है, लोअर फ्लेंज के डायमेंशन अलग है। The dimension of the section are shown. Find the position of the neutral axis. Position of neutral axis निकालना है। हम जानते हैं न्यूट्रल एक्सिस कहाँ से पास होके जाती है, बॉडी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास होके जाती है। किस कंडीशन में? जब ये जो मटेरियल है ये हुक्स लॉ को फॉलो करे और लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कोई भी स्ट्रेस या फोर्स न लगे, तो ये जो मटेरियल, ये जो आ, इसका न्यूट्रल एक्सिस ही क्या रहेगा, आ, सेंट, इसका सेंट्रोडल एक्सिस ही क्या रहेगा, न्यूट्रल एक्सिस रहेगा। तो देखिए ये इस बॉडी की सीजी है, इसके सीजी से कौन पास होके जाएगा, इसका न्यूट्रल एक्सिस पास होके जाएगा। तो पहले अपने को क्या निकालना, find the position of the neutral axis. तो अपने को पहले इसके लिए इसकी सीजी निकालना पड़ेगा। सेकंड निकालना है and the moment of inertia of this section, इस सेक्शन का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है न्यूट्रल एक्सिस के about, about the neutral axis निकालना है। तो उसके लिए क्या करेंगे आप लोग, पहले ऊपर वाले रेक्टेंगल का एमआई निकालेंगे, ऊपर वाले के सेंट्रोडल एक्सिस के अबाउट इस पर शिफ्ट कर देंगे। फिर नीचे वाले रेक्टेंगल का एमआई निकालेंगे, नीचे वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोडल एक्सिस के अबाउट और न्यूट्रल एक्सिस पे शिफ्ट कर देंगे। फिर बीच वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, बीच वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोडल एक्सिस के अबाउट और इस पे शिफ्ट कर देंगे। तीनों को ऐड कर देंगे तो तीनों का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आ जाएगा। आगे बोल रहा है if the maximum bending moment की वैल्यू दिया है, कितना दिया है, 40 मेगा न्यूटन एमएम दिया हुआ है। Determine the maximum bending stress की वैल्यू निकालना है और what is the nature of the stress, उसका नेचर क्या रहेगा ये भी हमें पता करना है। ठीक, तो करते हैं अपन। पहला केस देखिए, find the position of the neutral axis. पहले मैं बोल रहा है न्यूट्रल एक्सिस की पोजीशन निकालिए, तो हमको इसकी सीजी निकालना पड़ेगा क्योंकि इसके सीजी से ही इसका न्यूट्रल एक्सिस पास होके जाएगा। तो सीजी निकालना है तो देखिए ये ऊपर वाले रेक्टेंगल के सीजी नजर आ रहा है, ये नीचे वाले बीच वाले टू नंबर वाले रेक्टेंगल के सीजी नजर आ रहा है, ये नीचे वाले रेक्टेंगल के सीजी नजर आ रहा है। तो इसकी सीजी वाई एक्सिस पे कहीं पे भी लाई करेगी तो हमें वाई बार निकालना पड़ेगा। वाई बार निकालने का फॉर्मूला है A one Y one plus A two Y two plus A three Y three upon A one plus A two plus A three. A one मतलब ऊपर वाले रेक्टेंगल का एरिया, वो आपका कितना आएगा, दैट इज 200 इंटू फिफ्टी, ये ए वन आ गया। वाई वन क्या है, ऊपर वाले रेक्टेंगल के सी जी की दूरी नीचे से, दैट इज वाई वन। ये वाई वन अपने को निकालना है। तो क्या करेंगे, 50 plus 200 that is 250 plus इतना कितना आएगा 25, ये 25 हो गया, ये 200 हो गया, ये 50 हो गया, तो वाई वन आपका कितना आ गया 275। अब हमें ए टू वाई टू के वैल्यू निकालना है। ए टू मतलब बीच वाले रेक्टेंगल का एरिया, तो इसकी लंबाई कितनी है 200 और ये चौड़ाई कितनी है 50, तो ए टू आपका आ जाएगा 200 इंटू फिफ्टी। वाई टू क्या आएगा, सेकंड नंबर का जो रेक्टेंगल है इसके सीजी की दूरी नीचे से, ये आपका क्या आएगा वाई टू आएगा। तो ये, ये डिस्टेंस निकालने के लिए पहले अपन इतना डिस्टेंस निकालेंगे, तो ये कितना आएगा 100। 100 क्यों आएगा, टोटल 200 है, 200 का आधा कर देंगे तो ये 100 आएगा, 100 में 50 और ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा 150 आ जाएगा। ये 150 आ गया, ये आ गया वाई टू। अब ए थ्री वाई थ्री की वैल्यू निकालना है। ए थ्री मतलब इसका area that is 130 into fifty, ये ए थ्री हो गया। वाई थ्री क्या हो जाएगा, इसके सी जी का दूरी यहाँ से, ये कितना आएगा 25, तो ये 25 यहाँ पे लिख दिया। यहाँ पे मैंने सारी वैल्यू पुट कर दी, A one Y one, A two Y two, A three Y three upon A one plus A two plus A three, तो वाई बार आपका इतना आ जाएगा। मतलब इसके सी जी की दूरी नीचे से कितनी आएगी 166.51 नीचे से आ जाएगी। अब देखिए इसकी सीजी आपको पता चल गई, ये सीजी, सीजी की नीचे से दूरी कितनी है 166.51, ऊपर से कितनी आएगी, तो टोटल 300 में से इसको मैं माइनस कर दूंगा तो इसके सीजी की दूरी ऊपर से आ जाएगी। अब हमें क्या करना है, ये I section का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट। तो देखिए पहले मैंने क्या करा, ऊपर वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाला ऊपर वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। तो इसने किसको काटा 50 को, तो 50 का क्यूब करेंगे, b इंटू ये d हो जाएगा, ये b है और ये d है, तो b 200 इंटू फिफ्टी का क्यूब बाय 12। अब इसको हम इस पे शिफ्ट करेंगे तो इन दोनों के बीच में पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। हम जानते हैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या कहता है, आई के के equal to I G plus A H square. तो यहाँ पे के के की जगह न्यूट्रल एक्सिस है, तो मैंने लिखा I neutral axis 1 equal to I G one plus A one H one square. ये हो गया आई जी वन की वैल्यू, ए वन मतलब area of rectangle number 1 that is 200 into fifty, H one क्या होगा, इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस। एच वन आप जानते हैं, आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ा है, एच वन आपका कितना आएगा Y bar minus Y one. तो वाई बार की वैल्यू आपको दिया है, वाई वन मतलब इस वाले रेक्टेंगल के सी जी की दूरी नीचे से, that will be Y one.
अब हमें रेक्टेंगल नंबर टू का भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके बाद निकालना है। तो पहले रेक्टेंगल नंबर टू का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसके सेंट्रोइडल एक्सिस निकालेंगे। तो इसने किसको काटा, 200 वाली साइड को काटा, और ये आपका कितना है 50। तो हमने लिखा 50 इंटू टू हंड्रेड का क्यूब बाय ट्वेल्व। अब इसको इसके ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा, न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा। इन दोनों के बीच में हम लगाएंगे पैरेलल एक्सिस थ्योरम। हम लिखेंगे I neutral axis two equal to I G two plus A two H two square. ये आई जी टू की वैल्यू हो गई। ए टू मतलब area of rectangle number two, that is two hundred into fifty. H two मतलब इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी को हम बोलेंगे एच टू। आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ा है, आप जानते हैं एच टू क्या होता है, that is Y bar minus Y two. आप वाई बार निकाल चुके हैं, वाई बार कितना है one sixty six point five one, Y two क्या है, रेक्टेंगल नंबर टू के सीजी की दूरी नीचे से जब हम लेंगे तो that will be our Y two. तो यहाँ पे देखिए Y bar minus Y two की वैल्यू मैंने पुट कर दी है। फिर हमें क्या करना है, तीसरे वाले रेक्टेंगल का भी moment of inertia इस न्यूट्रल एक्सिस के ओर निकालना है। तो पहले रेक्टेंगल नंबर थ्री का moment of inertia rectangle number three के सेंट्रोइडल एक्सिस निकालेंगे। तो इस एक्सिस ने फिफ्टी को काटा, फिफ्टी का क्यूब करेंगे, हम लिखेंगे वन थर्टी इंटू फिफ्टी का क्यूब बाय ट्वेल्व। हमें तो इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो इन दोनों के बीच में मैं पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाऊंगा। हम जानते हैं I neutral axis three equal to I G three plus A three S three square. ये आई जी थ्री की वैल्यू हो गई। ए थ्री मतलब area of rectangle number three, S three मतलब इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी को हम बोलेंगे एस थ्री। हम एस थ्री जानते हैं, that is Y bar minus Y three आपका आ जाएगा। तो Y bar minus Y three मैंने यहाँ पे पुट कर दिया। अब मैं तीनों को ऐड कर दूंगा, तीनों के मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो मैं इस एक्सिस के अबाउट निकाल चुका हूं मैं उसको ऐड कर दूंगा, तो न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इतना मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। तो देखिए आपने इसकी सीजी निकाल लिया, नीचे से दूरी उसकी इतनी है और ऊपर से इतनी है, ठीक। अब हमने इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी निकाल लिया और तीसरे पार्ट में हमको मैक्सिमम Bending मोमेंट निकालना है। हम जानते हैं मैक्सिमम Bending मोमेंट कहाँ पे आएगा, जहां जिसकी दूरी न्यूट्रल एक्सिस से सबसे ज्यादा रहेगी वहां पे आपको क्या मिलेगा, मैक्सिमम Bending मोमेंट मिलेगा। तो देखिए न्यूट्रल एक्सिस से ये वाला डिस्टेंस ज्यादा है और ये वाला डिस्टेंस आपका क्या है, कम है, ठीक, ये आपका क्या है, कम है। तो मैक्सिमम Bending मोमेंट यहाँ पे मिलेगी आपको। ये एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर क्या आता है, कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है और नीचे क्या आता है, टेंसाइल Bending स्ट्रेस आता है। आप जानते हैं कि मान लीजिए ये आपकी एक बीम है, ये आपकी बीम है, जब आप इस पे कोई लोड लगाएंगे या आप लोड लगाएंगे तो बीम आपकी इस तरीके से बेंड होगी, सिंपली सपोर्टेड बीम।
तो सिंपली सपोर्टेड बीम में ये आपको बीच में नजर आ रही है न्यूट्रल एक्सिस, जहां पे bending स्ट्रेस क्या आएगी, जीरो। तो सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर कंप्रेसिव bending स्ट्रेस आता है और नीचे क्या आता है, टेंसाइल bending स्ट्रेस आता है। क्योंकि टेंसाइल वाली दूरी ज्यादा है तो टेंसाइल bending स्ट्रेस इस केस में ज्यादा आएगा, और ये वाली दूरी कम है तो यहाँ पे कंप्रेसिव bending स्ट्रेस की वैल्यू क्या आएगी, कम आएगी। तो देखिए यहाँ पे हमने लिखा एम की वैल्यू, देखिए प्रॉब्लम में आपको दिया है 40 मेगा न्यूटन एम एम, यहाँ पे मैं पुट कर दूंगा। मेगा मतलब ten to the power six. I की वैल्यू आप निकाल चुके हैं। वाई, वाई की वैल्यू देखिए मैक्सिमम लेना पड़ेगा, यहाँ पे मैक्सिमम bending स्ट्रेस आपको मिलेगा, तो वाई की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दिए तो मैक्सिमम bending स्ट्रेस आपको टेंसाइल मिलेगा, क्योंकि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है। ठीक, फिर हम अगले प्रॉब्लम पे आते हैं। अब हम प्रॉब्लम नंबर 16 देखते हैं। तो इसमें बोल रहा है एक cast iron beam of I section is simply supported on a span of 5 metre. If the tensile stress is not to exceed 20 newton per mm square. तो देखिए सिंपली सपोर्टेड बीम में टेंसाइल स्ट्रेस आप जानते हैं कहाँ पे आता है, नीचे आता है। तो नीचे स्ट्रेस कितना है, 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आपको दिया हुआ है। Find the safe uni-, uh, uniformly load which the beam can carry. Find also the maximum compressive stress. यहाँ पे मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस कितना आएगा, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसकी सीजी निकालना पड़ेगा। ठीक, सीजी निकालने के बाद इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी निकालना पड़ेगा सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। ठीक, और ये वाला डिस्टेंस आपको दिया हुआ है। ठीक, ये भी अपन निकाल लेंगे क्योंकि जब वाई बार निकल जाएगा तो ये वाली दूरी आपको पता चल जाएगी। ठीक, तो ये पता चल जाएगी तो ऊपर वाली भी पता चल जाएगी। ठीक, चलिए करते हैं ये वाला, एक एक चीज निकालते हैं। तो मैं आप लोग सी जी एम आई अगर आपने नहीं पढ़ा है तो मेरा लेक्चर देखिएगा, उसके बाद ये प्रॉब्लम में आपको कोई भी दिक्कत सी जी और एम आई निकालने में नहीं आएगी। तो देखिए हम पहले इसकी सी जी निकाल रहे हैं, वाई बार का फॉर्मूला है। ये देखिए ये फिगर नंबर 1 की सी जी, ये 2 की सी जी और ये 3 की सी जी। इसको हमने 1 बोल दिया, इसको 2 बोल दिया, इसको 3 बोल दिया। तो वाई बार का फॉर्मूला होता है A one Y one plus A two Y two plus A three Y three upon A one plus A two plus A three. A one मतलब इसका area that is eighty into twenty, और वाई वन क्या होगा, इसके सी जी की दूरी नीचे से जो आएगी that will be Y one. ये वाई वन निकालना तो क्या करेंगे, फोर्टी प्लस टू हंड्रेड प्लस ये 10 आएगा, तो ये कितना आ जाएगा, 250 आ जाएगा। ये 40 है, ये 200 है, तो यहाँ तक हो जाएगा 240। तो ये 10 आपको और ऐड करिए, ये 10 क्यों आया, टोटल ये 20 है, 20 का आधा करेंगे तो ये 10 आ जाएगा।
फिर ए टू इसका area that is two hundred into twenty, ये ए टू आपको नजर आ रहा है। वाई टू, वाई टू क्या होगा, इस वाले एरिया की सीजी का डिस्टेंस नीचे से जब आप निकालेंगे तो इसको अपन बोलते हैं वाई टू। तो ये 40 प्लस 100 कर देंगे तो ये 140 आ जाएगा। इतना कितना आएगा, 100 आएगा। 200 का आधा करेंगे तो ये 100, 100 प्लस 40 करेंगे तो आपका वाई टू निकल के आ जाएगा। फिर ए थ्री निकालना है। ए थ्री मतलब area figure number three that is 160 into forty, जो कि आपने यहाँ पे लिखा हुआ है। वाई थ्री मतलब इसके सीजी की दूरी यहाँ से, that is your Y three, तो ये 40 का आधा कर देंगे तो ये आपका 20 आ जाएगा। फिर नीचे आपने देखिए A one, A two, A three लिख दिया, इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of Y bar. Y bar आपका आ गया 90.66 एम एम। अब देखिए वाई बार आप निकाल चुके हैं, ये वाई बार निकाल चुके हैं, नीचे से ये डिस्टेंस कितना है 90.66 है, तो ऊपर से इसका डिस्टेंस कितना आएगा, तो टोटल आपका कितना है 40 प्लस 200 प्लस 20, टोटल आपका 260 हो गया। 260 में से 90 आप माइनस कर दीजिएगा तो ऊपर से इसकी दूरी आपको पता चल जाएगी 169.34। अब हमें क्या करना है, इसके न्यूट्रल एक्सिस का और मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। इसका जो सीजी है, इसका जो सेंट्रोइडल एक्सिस है, उसी को हमने न्यूट्रल एक्सिस कहा है। क्यों? क्योंकि बीम, जब बीम का मटेरियल हुक्स लॉ को फॉलो करे और लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कोई भी स्ट्रेस या फोर्स न लगे तो क्या होता है, न्यूट्रल एक्सिस आप, सेंट्रोइडल एक्सिस आपका न्यूट्रल एक्सिस रहता है। तो इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो आपने क्या करा, पहले ऊपर वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाला, ऊपर वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट वो कितना आया, 80 इंटू ट्वेंटी का क्यूब बाय ट्वेल्व। अब इसको नीचे आपने शिफ्ट कर दिया plus A one H one square करके। ए वन मतलब ऊपर वाले का एरिया, एच वन आप कितना लिखेंगे, that is Y bar minus Y one आप लिखेंगे। अब बीच वाले रेक्टेंगल का एम आई निकालेंगे, बीच वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस, तो इसने 200 वाली साइड को काटा तो 20 इंटू टू हंड्रेड का क्यूब बाय ट्वेल्व, इसको भी आपको इस पे शिफ्ट करना पड़ेगा, तो आपको A two H two square करना पड़ेगा। ये तो आपका आई जी टू हो गया, ए टू आपको नजर आ रहा है रेक्टेंगल नंबर 2 बीच वाले का एरिया, एच टू आप जानते हैं that is Y bar minus Y two होता है। जब आप मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ेंगे मैकेनिक्स में तो उस समय ये उस जगह मैंने एक्सप्लेन करा है Y bar minus Y two ये कैसे आया है। फिर आप क्या करेंगे, नीचे वाले रेक्टेंगल का एम आई निकालेंगे, नीचे वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट, तो इसने 40 को काटा, 40 का क्यूब करेंगे दैट इज 160 इंटू फोर्टी का क्यूब बाय ट्वेल्व। लेकिन हमें तो न्यूट्रल एक्सिस के और एम आई निकालना है, तो इसको मैं इस एक्सिस पे शिफ्ट करूंगा, तो इन दोनों के बीच में हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। हम जानते हैं parallel axis theorem, I neutral axis 3 equal to I G three plus A three S three का होल स्क्वायर। ए थ्री मतलब इसका area that is 160 into forty, एस थ्री हम पहले समझ चुके हैं, that is Y bar minus Y three होता है। तो देखिए हम तीनों निकाल लेंगे, I neutral axis one, I neutral axis two, I neutral axis three, तीनों को हम ऐड कर लेंगे तो न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। अब हमें तो bending स्ट्रेस निकालना है, तो Bending Equation की हमको मदद लेनी पड़ेगी। हम Bending Equation जानते हैं, that is M by I equal to sigma by Y is equal to E by R. तो अभी तक आप जितनी भी मेहनत कर रहे थे ये आई निकालने में कर रहे थे। तो देखिए इसके ऊपर क्या लगा हुआ है, एक यूडीएल लगा हुआ है, ठीक है, यूडीएल आपका लगा हुआ है। हमें क्या निकालना है, मैक्सिमम। आपको क्या दिया है, इफ द टेंसाइल स्ट्रेस आपको दिया हुआ है 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर आपको दिया हुआ है, है ना। अपने को क्या निकालना है, सेफ यूनिफॉर्म लोड निकालना है, ओमेगा की वैल्यू निकालना है और मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस निकालना है। तो आप जानते हैं जब इसके ऊपर यूडीएल लगा रहता है तो मैक्सिमम Bending स्ट्रेस आपको यहाँ पे मिलती है, वो आपको कितनी मिलती है, omega L square by eight मिलती है, that is W L by eight. तो देखिए हम omega L square by eight वाला फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा एम के लिए, क्योंकि हमको ओमेगा ही निकालना है। तो Bending Equation की मैंने मदद ली, M by I equal to sigma by Y is equal to E by R. तो देखिए यहाँ पे आपको स्ट्रेस दिया है, आपको टेंसाइल स्ट्रेस दिया है। जब ये सिंपली सपोर्टेड बीम रहती तो नीचे आपका टेंसाइल आता है और ऊपर आपका कंप्रेसिव आता है। तो देखिए ये बीम में यहां से आप जब देखेंगे तो ये आपको कैसा नजर आएगा, आई सेक्शन बीम नजर आएगा। तो हमने लिखा M by I equal to sigma by Y. M हम निकाल, एम हम निकाल लेंगे, इसमें हम एम निकाल लेंगे। तो आई की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, सिग्मा की वैल्यू आपको दी है, यहाँ पे कितना दिया है 20 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। और वाई, वाई की वैल्यू देखिए नीचे, नीचे वाले इस पॉइंट के लिए वाई की वैल्यू कितना है 90.66। तो यहाँ पे देखिए एम की वैल्यू आ गई। अब हमें तो ओमेगा निकालना है, तो हम जानते हैं एम कितना होता है, omega L square by eight होता है। किसके लिए, यूडीएल जब सिंपली सपोर्टेड बीम पे लगता है। तो ये जो एम आपने निकाला है यहाँ पे आप इक्वेट कर देंगे तो you will get the value of omega. हम यहाँ पे डायरेक्ट पुट कर सकते थे, मैंने एक स्टेप ज्यादा यहाँ पे ले ली। यहाँ पे एम, एम आप पुट कर देते कि यहाँ पे एम कितना आएगा, omega L square by eight आएगा, ठीक। और यहीं से आप क्या निकाल लेते हैं, एम निकालने की जरूरत नहीं पड़ती, ओमेगा आपका डायरेक्ट निकल आता है। लेकिन यहाँ पे एम की वैल्यू हम अगले केस में यूज कर लेंगे, इसलिए मैंने क्या करा, यहाँ पे एम की वैल्यू पहले से निकाल के रख ली।
तो ओमेगा आप निकाल चुके हैं, आपको मैक्सिमम कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस भी निकालना है। तो आप जानते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है, तो उसके लिए y की वैल्यू कितना लेना पड़ेगा, 169.34। तो हमने फिर से Bending Equation की मदद ली, m by I equal to sigma by Y. तो m की वैल्यू देखिए पिछले केस में हमने निकाला है, I की वैल्यू मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आप निकाल चुके हैं। कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आपको निकालना है जो कि सिंपली सपोर्टेड में ऊपर आती है न्यूट्रल एक्सिस के। अब y की वैल्यू देखिए 169.34 हमने यहाँ पे लिख दिया, तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस इतना मिलेगा। तो देखिए ये अनसिमेट्रिकल था, अनसिमेट्रिकल था, अपर फ्लेंज और लोअर फ्लेंज के डायमेंशन अलग थे, तो मैक्सिमम कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस की वैल्यू और मैक्सिमम टेंसाइल Bending स्ट्रेस की वैल्यू आपको अलग-अलग मिली थी। ठीक, तो अगर सिमेट्रिकल रहता तो दोनों वैल्यू आपको क्या मिलती, सेम मिलती। फिर हम आगे बढ़ते हैं, अब हम प्रॉब्लम नंबर 17 देखते हैं। A cast iron beam of T section is simply supported on a span of 8 meter. The beam carries a UDL of 1.5 kilonewton per meter length on the entire span. Determine the maximum tensile and maximum compressive stress. तो देखिए पहले आपको इसके सीजी निकालना पड़ेगा, ठीक है। सीजी निकालने के बाद इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना पड़ेगा इसके न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट, इसके सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। ये क्या है आपका सिंपली सपोर्टेड बीम है, तो इसके न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर आपका क्या आएगा, कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा और नीचे आपका क्या आएगा, टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा। तो सिंपली सपोर्टेड बीम पे यूडीएल लग रहा है 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर या 1.5 न्यूटन पर एमएम का इस पे यूडीएल लग रहा है। ठीक, तो हम एक एक चीज इसमें कैलकुलेट करते हैं। तो सबसे पहले इसका देखिए हम, ये देखिए बीम आपकी इस तरीके से बेंड होगी, ये एक सिंपली सपोर्टेड बीम है, ठीक है। तो यहाँ से जो क्रॉस सेक्शनल एरिया इसका कैसा है, टी टाइप का है, ठीक। तो हम देखते हैं, तो देखिए पहले हमको वाई बार निकालना पड़ेगा। तो वाई बार का क्या फॉर्मूला है, A one Y one plus A two Y two upon A one plus A two. A one मतलब इसका area, that is hundred into twenty, ये ए वन लिखा। वाई वन क्या है, इसके सी जी का डिस्टेंस नीचे से, इसको हम क्या बोलते हैं, इट इज वाई वन। तो देखिए ये जो डिस्टेंस आएगा ये टेन एम एम आएगा, क्योंकि टोटल कितना है ट्वेंटी एम एम, ट्वेंटी का आधा कर दीजिए तो ये टेन आएगा। टेन में आप एट्टी जोड़ दीजिए तो 90 हो जाएगा, तो वाई वन आपका 90 हो जाएगा। ए टू मतलब इसका area that is 80 into twenty, eighty into twenty आपने करा तो ए टू आ गया। वाई टू मतलब इसके सी जी की दूरी नीचे से, इसको हम बोलते हैं वाई टू, तो 80 का आधा कर दीजिए तो ये आपका 40 आ जाएगा। फिर नीचे आपने ए वन और ए टू लिख दिया तो वाई बार की वैल्यू आपकी निकल के आ गई। सेकंड, हमको इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, किसके अबाउट, इसके न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट, इसके सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। तो पहले आप क्या करेंगे, ऊपर वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, ऊपर वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट, इसके सेल्फ एक्सिस के अबाउट। तो इस एक्सिस ने 20 वाले साइड को काटा, हम 20 का क्यूब करेंगे, हम लिखेंगे 100 इंटू ट्वेंटी का क्यूब बाय 12। तो ये आ गया आई जी वन की वैल्यू। हमें तो इस सेंट्रोइडल एक्सिस, इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट एम आई निकालना है, तो इस एक्सिस को आप इस पे शिफ्ट कर देंगे, इन दोनों के बीच में आप पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। आप लिखेंगे I neutral axis one equal to I G one plus A one H one square. ये ए वन हो गया रेक्टेंगल नंबर 1 का एरिया। एच वन आप जानते हैं that is Y bar minus Y one होता है, तो वाई बार आप निकाल चुके हैं 67.77 और वाई वन आपका कितना है दैट इज 90। अब रेक्टेंगल नंबर 2 का भी एम आई निकालना है इस न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट, इस सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। तो पहले इसका एम आई इसके रेक्टेंगल नंबर 2 के सेंट्रोइडल एक्सिस निकालेंगे, तो इसने किसको काटा, 80 वाली साइड को काटा। हम लिखेंगे 20 इंटू एट्टी का क्यूब बाई 12। तो देखिए रेक्टेंगल नंबर 2 का एम आई आ गया, रेक्टेंगल नंबर 2 के सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट। आपको इस एक्सिस को लाल वाले एक्सिस पे शिफ्ट करना है, तो इन दोनों के बीच में आपको पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाना है। तो आपने पैरेलल एक्सिस थ्योरम लिखा, I neutral axis 2 equal to I G two plus A two H two square. A two मतलब नीचे वाले रेक्टेंगल का एरिया 80 इंटू ट्वेंटी, एच टू आप जानते हैं that is Y bar minus Y two. तो वाई बार आप निकाल चुके हैं, वाई टू आप जानते हैं दैट इज 40। तो इन दोनों के एम आई को आप जोड़ देंगे तो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया आपका इतना निकल के आ जाएगा। अब हमें तो कंप्रेसिव, हमको तो bending स्ट्रेस निकालना है। तो देखिए एक टी सेक्शन की सिंपली सपोर्टेड बीम था जिसके ऊपर यूडीएल लग रहा था, यूडीएल लग रहा था, तो इसमें एम की वैल्यू कितनी आएगी, सेंटर में आएगी, एम की वैल्यू कितनी आएगी, omega L square by eight आपकी आएगी। ओमेगा की वैल्यू आपको दिया है 1.5 किलो न्यूटन पर मीटर या 1.5 न्यूटन पर एमएम, 1.5 न्यूटन पर एमएम, ठीक। तो देखिए इसका हम क्या करेंगे, हम टोटल वेट निकाल लें, हम omega L square by eight कर देंगे, हम omega L square by eight कर देंगे। तो यहाँ पे आप वैल्यू इसकी पुट कर देंगे, यहाँ पे वैल्यू आप इसकी पुट कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसको किसमें लिया है, मीटर में ही लिया है। मैंने यहाँ पे इसकी वैल्यू मीटर में लिया है, ये किलो न्यूटन में आपको दिया हुआ है, किलो न्यूटन पर मीटर में दिया हुआ है। किलो न्यूटन को मैंने न्यूटन पर मीटर ही लिया है यहाँ पे, क्योंकि लेंथ भी आपको मीटर में दिया है तो लेंथ भी यहाँ पे मैंने मीटर में ही पुट किया हुआ है। ये यहाँ पे लेंथ भी मैंने किसमें पुट करा हुआ है, मीटर में ही पुट किया हुआ है। तो देखिए इसको मैंने एम एम में कन्वर्ट नहीं करा, खाली किलो न्यूटन को यहाँ पे न्यूटन में ले लिया। तो एम की वैल्यू देखिए यहाँ पे किसमें आई, न्यूटन मीटर में आई है। अब मैंने यहाँ पे इसको न्यूटन एम एम में कन्वर्ट कर लिया, जो न्यूटन मीटर में निकल के आई है उसको एम को मैंने न्यूटन एम एम में कन्वर्ट कर लिया। पहले भी कर सकते थे यहीं पे, लेकिन मैंने पहले न्यूटन मीटर में निकालने के बाद यहाँ पे न्यूटन एम एम में कन्वर्ट किया है। अब देखिए आपने एम की वैल्यू निकाल ली, अब हमें मैक्सिमम टेंसाइल स्ट्रेस और मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव स्ट्रेस निकालना है। तो देखिए यहाँ पे आपको टेंसाइल स्ट्रेस मिलेगा क्योंकि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है। सिंपली सपोर्टेड बीम में क्या होता है, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे आपको टेंसाइल स्ट्रेस मिलता है और न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर आपको कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस मिलता है। तो आप जब Bending Equation का फॉर्मूला लगाएँगे that is M by I equal to sigma by Y, तो टेंसाइल के केस में आपको ये वाली दूरी लेना पड़ेगा 67.77, क्योंकि यहाँ पे टेंसाइल मिलेगा। और कंप्रेसिव के लिए, कंप्रेसिव के लिए आपको ये वाला डिस्टेंस लेना पड़ेगा। तो देखिए टेंसाइल के लिए मैंने 67.77 लिया है और जब फॉर मैक्सिमम कंप्रेसिव स्ट्रेस निकाल रहा हूँ तो ये वाला मैंने डिस्टेंस लिया है। दोनों में एम की वैल्यू सेम रहेगी, आई की वैल्यू सेम रहेगी, तो एम और आई की वैल्यू मैंने सेम लिया हुआ है। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, मैक्सिमम टेंसाइल और मैक्सिमम कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस निकाल लेंगे। तो आप समझ गए हैं कि जब सिंपली सपोर्टेड बीम आपकी बेंड होती है तो वो इस तरीके से बेंड होती है, ये होती है, और इसकी ये रहती है आपकी न्यूट्रल एक्सिस रहती है। तो सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर आपका कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है न्यूट्रल एक्सिस से ऊपर, और नीचे आपका टेंसाइल Bending स्ट्रेस आता है। वही अगर कैंटिलीवर टाइप की बीम रहती है, वो कैंटिलीवर टाइप की बीम इस तरीके से बेंड होती है। तो कैंटिलीवर टाइप बीम में क्या होता है, ये आपका न्यूट्रल एक्सिस रहता है। कैंटिलीवर टाइप बीम में न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर टेंसाइल Bending स्ट्रेस आता है और नीचे आपका कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है। तो आपको ये डिस्टेंस ध्यान से देखना है। तो ये न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर देखिए यहाँ पे कॉम्प्रेसिव आ रहा है और यहाँ पे क्या आ रहा है, टेंसाइल आपका आ रहा है। ठीक, फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब हम प्रॉब्लम नंबर 18 देखेंगे। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है, A simply supported beam of length 3 meter carries a point loading of 12 kilonewton at a distance of 2 meter from the left support. ये जो लेफ्ट सपोर्ट है यहाँ से 2 मीटर पे एक यहाँ पे पॉइंट लोडिंग आपका लग रहा है, मतलब यहाँ से 1 मीटर पे ये पॉइंट लोडिंग आपका लगेगा। The cross section of the beam is shown. Determine the maximum tensile and compressive stress at XX. हमें इस पॉइंट पर मैक्सिमम टेंसाइल और कंप्रेसिव स्ट्रेस निकालना है। तो देखिए ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, इसके बीच में क्या रहेगा, न्यूट्रल एक्सिस रहेगा। आप जानते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर आपका कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आता है और नीचे आपका टेंसाइल Bending स्ट्रेस आता है। तो बीम का जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो आपको कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है। तो पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इस बीम की न्यूट्रल एक्सिस को पता करना पड़ेगा। न्यूट्रल एक्सिस कहाँ से पास होके जाएगा, ये जो क्रॉस सेक्शनल एरिया आपको नजर आ रहा है इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी से पास होके जाएगा। तो पहले हमको इन दोनों फिगर का क्या निकालना पड़ेगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी निकालना पड़ेगा। इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी से इसका सेंट्रोडल एक्सिस पास होके जाएगा, इसके सेंट्रोडल एक्सिस ही आप इसका क्या होगा, न्यूट्रल एक्सिस होगा। तो पहले हम सीजी निकालेंगे, फिर इसके न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट इसका हमको मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी निकालना पड़ेगा। हमको इस पॉइंट पर क्या निकालना है, Bending स्ट्रेस निकालना है, टेंसाइल स्ट्रेस और कंप्रेसिव स्ट्रेस हमको निकालना है। तो हमको इस पॉइंट पे मोमेंट भी लेना पड़ेगा। ठीक, मोमेंट लेने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, पहले आर ए और आर बी की वैल्यू भी निकालना पड़ेगा, आर ए और आर बी। तो मैंने आपको बताया था कि ये वाला टॉपिक समझने के लिए हमें सपोर्ट रिएक्शन आना चाहिए, centre of gravity, moment of inertia आना चाहिए, शेयर फोर्स और bending मोमेंट डायग्राम हमें आना चाहिए, जो कि हमने मैकेनिक्स में पढ़ा है। तो वो वाला लेक्चर आप मैकेनिक्स का देख लीजिएगा जिनमें मैंने ये सारे टॉपिक कवर किए हैं। तो देखिए पहले हम क्या करते हैं, सपोर्ट पर रिएक्शन निकालते हैं। यहाँ पे जो रिएक्शन लग रहा है उसको मैंने क्या बोला है, आर ए बोला है, और यहाँ पे जो रिएक्शन लग रहा है उसको मैंने आर बी बोला है। तो हमें आर ए आर बी की वैल्यू निकालना है। तो देखिए आर बी निकालना तो इस पॉइंट पे मैं मोमेंट लूंगा। तो देखिए 12 का मोमेंट इस पॉइंट पे आपको नजर आ रहा है क्लॉकवाइज और इसका मोमेंट नजर आ रहा है एंटी क्लॉकवाइज। मैंने लिखा 12 इंटू टू, मोमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो 12 के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस ये होगा। आरबी का मोमेंट लेंगे तो आरबी इंटू थ्री लिखेंगे इज इक्वल टू जीरो। तो एक इक्वेशन आपकी बन गई, इस इक्वेशन से आपकी आरबी की वैल्यू निकल के आ जाएगी। इसके बाद हमें क्या करना, आर ए की वैल्यू निकालना है। हम sigma V equal to zero कर देंगे, ऊपर लगने वाले फोर्सेस माइनस नीचे लगने वाले फोर्सेस इक्वल टू जीरो। तो इससे आपकी आरबी और आर ए की वैल्यू निकल के आ जाएगी। चूंकि हमें इस पॉइंट पे हमें स्ट्रेस निकालना है, कंप्रेसिव और टेंसाइल स्ट्रेस निकालना है। तो ऊपर आपका कंप्रेसिव आएगा, नीचे आपका टेंसाइल आएगा। तो हमको इस पॉइंट पे पहले bending मोमेंट निकालना पड़ेगा। तो इस पॉइंट पे जो bending मोमेंट प्रोड्यूस करेंगे, इस पॉइंट पे bending मोमेंट जो आपका प्रोड्यूस करेगा, अगर आप राइट साइड का सेक्शन लेंगे, अगर आप राइट साइड का सेक्शन लेंगे तो ये दोनों फोर्स क्या करेंगे, आरबी और 12 किलो न्यूटन का क्या करेंगे, यहाँ पे bending मोमेंट प्रोड्यूस करेंगे। तो इन दोनों का मोमेंट अपन इस पॉइंट पे लेंगे। अगर आप लेफ्ट साइड का सेक्शन ले रहे हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, आर ए का मोमेंट इस पॉइंट पे लेना पड़ेगा। तो R A into one point five लिखेंगे और राइट साइड का सेक्शन लेंगे तो क्या लिखेंगे, 12 इंटू ये वाला डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा आपका 0.5 आ जाएगा। 12 into 0.5 minus R B into one point five, ठीक। तो दोनों से bending मोमेंट इस पॉइंट पे क्या आएगा, सेम आएगा। तो राइट साइड का सेक्शन लीजिएगा तो इन दोनों का मोमेंट लीजिएगा, आरबी और 12 का मोमेंट लीजिएगा, और लेफ्ट साइड का अगर सेक्शन लेके bending मोमेंट निकालना है तो खाली आर ए का मोमेंट यहाँ पे आपको लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने लिया है, तो bending moment at X X R A into fifteen hundred लिखा है। ये 1.5 मीटर है, इसको मैंने एम एम में कन्वर्ट कर लिया है। तो देखिए इतना आ गया, कितना है 6000 into ten to the power three newton M M. और अगर मैंने राइट साइड का सेक्शन लिया है तो मैंने यहाँ पे लिखा है 12 का मोमेंट लिया है तो 12 किलो न्यूटन है तो न्यूटन बना लिया, 12,000 इंटू फाइव हंड्रेड, ये 0.5 मीटर है तो इसको मैंने एम एम में कन्वर्ट कर लिया। फिर आर बी इंटू फिफ्टीन हंड्रेड, तो इससे भी देखिए राइट साइड का सेक्शन ले या लेफ्ट साइड का आप सेक्शन ले, दोनों से आंसर आपका क्या आएगा, सेम। तो आपने क्या करा, यहाँ पे मोमेंट निकाल लिया। अब अपने को इसकी सीजी में निकालना है, क्योंकि इसके सीजी से क्या पास होके जाएगा, न्यूट्रल एक्सिस पास होके जाएगा। तो इसकी सीजी निकालने के लिए हम ये वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, Y bar equal to A one Y one minus A two Y two upon A one minus A two. A one मतलब ये पूरा बड़ा वाला जो रेक्टेंगल है इसका एरिया, इस बड़े वाले रेक्टेंगल का एरिया कितना आएगा, ये वाली साइड कितनी है 100 और ये वाली आपकी कितनी 150। तो देखिए 150 इंटू हंड्रेड मैंने लिख दिया। इस पूरे बड़े रेक्टेंगल की सीजी बड़े वाले रेक्टेंगल के बीच में रहेगी, तो ये जो डिस्टेंस आएगा ये वाई वन होगा। तो ये टोटल लेंथ कितना है आपका 150 है, 150 का आधा कर देंगे तो ये 75 आ जाएगा। ए टू मतलब area figure number two, figure number two ये छोटे वाले रेक्टेंगल को मैंने लिया है, इसका एरिया। तो देखिए इसकी ये जो साइड है ये 50 और ये कितनी 75, तो मैंने क्या लिखा 75 इंटू फिफ्टी इसका एरिया। वाई टू क्या होगा, ये छोटे वाले रेक्टेंगल के सीजी का डिस्टेंस नीचे से, तो पहले छोटे वाले रेक्टेंगल की सीजी का डिस्टेंस आप ये वाला निकालेंगे, ये कितना है 50 है, फिर इतना लेंगे, ये कितना होगा 75 डिवाइडेड बाय 2 होगा। ये पूरा ये हाइट कितना है 75, 75 का आधा कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा 37.5। 37.5 में 50 को ऐड कर देंगे तो ये 87.5 आ जाएगा। ये आपका वाई टू होगा, ये आपका वाई टू होगा। फिर नीचे आपने लिख दिया A one minus A two लिख दिया। इसको जब आप सॉल्व कर लेंगे तो you will get the value of Y bar, ये आपकी आ जाएगी 70.83 एम एम। अब देखिए इसकी सीजी आपको पता चल गई। अब हम क्या करेंगे, सेंट्रोइडल एक्सिस के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे, किसका, बड़े वाले रेक्टेंगल का और छोटे वाले रेक्टेंगल का। तो ये देखिए ये बड़े वाले रेक्टेंगल की सीजी है। पहले बड़े वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया बड़े वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस निकालेंगे, फिर हमको इस पर शिफ्ट करना पड़ेगा। तो बड़े वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर इस एक्सिस का और निकाल रहे हैं तो बड़े ये एक्सिस किसको काट रहा है, इस वाले साइड को काट रहा है। तो हम इस वाले साइड का क्यूब करेंगे तो देखिए हम लिखेंगे 100 इंटू वन फिफ्टी का क्यूब डिवाइडेड बाय 12। ये क्या आ गया, जो बड़ा वाला रेक्टेंगल है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बड़े वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस आ गया। हमें इस एक्सिस को इस पे शिफ्ट करना है तो इन दोनों के बीच में हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। ये देखिए ये मैंने पैरेलल एक्सिस थ्योरम यहाँ पे लिखा है। इस पैरेलल एक्सिस थ्योरम में आई जी वन की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, उसमें क्या जोड़ना पड़ेगा, A one H one square जोड़ना पड़ेगा। ए वन मतलब बड़े वाले ट्रायंगल का area, that is hundred into one fifty. H one, H one मतलब इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी, इसको हम क्या बोलेंगे, that will be H one. ये एच वन आपने पढ़ा है जब आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ा था, that is Y bar minus Y one के जितना ये एच वन आएगा। तो देखिए तो इससे क्या आ जाएगा, I moment of inertia about the neutral axis of figure number 1 आपका निकल के आ जाएगा। इसी तरह ये जो अंदर व्हाइट वाला रेक्टेंगल आपको नजर आ रहा है, इसका भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस के ओर निकालना पड़ेगा। तो पहले आप क्या करेंगे, ये जो छोटा वाला रेक्टेंगल है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया छोटे वाले रेक्टेंगल के सेंट्रोइडल एक्सिस के ओर निकालेंगे। तो इस एक्सिस ने रेक्टेंगल के इस साइड को काटा, तो इस साइड का हम क्यूब करेंगे। ये साइड कितना है, 75 है, और ये साइड कितना है, 50 है। हम लिखेंगे 50 इंटू सेवेंटी फाइव का क्यूब बाय 12। तो ये इस एक्सिस के अबाउट एम आई आ गया। अब हमें तो इसके अबाउट निकालना है, तो इन दोनों के बीच में हम पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाएंगे। तो ये देखिए ये पैरेलल एक्सिस थ्योरम लिखा हुआ है, I N A two equal to I G two plus A two H two square, ये आई जी टू लिख दिया। ए टू मतलब एरिया ऑफ दिस छोटा वाला rectangle, that is 50 into seventy five, ये लिख दिया। एच टू मतलब इन दोनों पैरेलल लाइन के बीच की दूरी को हम बोलेंगे एच टू। एच टू आपका कितना आएगा, that is Y bar minus Y two.
तो वाई वन आप पहले निकाल चुके हैं, उसमें से वाई टू आपने घटा दिया। छोटे वाले रेक्टेंगल के सी जी की दूरी जो नीचे से रहती है that is equal to Y two. तो इससे आपका आई एन ए टू भी आ गया। तो देखिए बीच में कट सेक्शन है, तो बड़े वाले रेक्टेंगल के मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो इस एक्सिस के अबाउट आया है, न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आया है, उसमें से हम माइनस कर देंगे छोटे वाले रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कि न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट आया है। तो देखिए आई न्यूट्रल एक्सिस आपका इतना निकल के आ जाएगा। तो हमने क्या निकाल लिया, मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल लिया न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट। हमने bending मोमेंट भी निकाल लिया, किस वाले एक्सिस के अबाउट, इस वाले एक्सिस के अबाउट। अब इस प्रॉब्लम में कोई विशेष कुछ नहीं बचा है। अब हम क्या निकाल सकते हैं, bending स्ट्रेस निकाल सकते हैं। तो देखिए Bending Equation हम जानते हैं M by I equal to sigma by Y equal to E by R. हम जानते हैं कि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है। सिंपली सपोर्टेड बीम में ऊपर आपका कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आता है और नीचे आपका टेंसाइल bending स्ट्रेस आता है। ये देखिए ये आपका क्या है, न्यूट्रल एक्सिस है। अगर आपको टेंसाइल bending स्ट्रेस निकालना है, यहाँ पे स्ट्रेस अगर आपको निकालना है तो ये जो y की वैल्यू आप लेंगे दैट इज 70.83, ये वाली दूरी लेंगे। और अगर आपको कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस निकालना है तो y की वैल्यू हम ये लेंगे 79.17। तो देखिए यहाँ पे y की वैल्यू मैंने 79.17 लिखा है। कब? जब हम कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस निकालेंगे। दोनों के लिए m की वैल्यू सेम रहेगी, वो आप पहले निकाल चुके हैं। दोनों के लिए I की वैल्यू सेम रहेगी, वो भी आप पहले निकाल चुके हैं। दोनों में y की वैल्यू डिफरेंट रहेगी। तो हमको देखना पड़ेगा कि हमको कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस निकालने के लिए कहा गया है या टेंसाइल bending स्ट्रेस निकालने के लिए कहा गया है। हमें प्रॉब्लम में देखना पड़ता है कि ये सिंपली सपोर्टेड बीम है या कैंटिलीवर है। अगर कैंटिलीवर रहता तो कैंटिलीवर पे जब लोड लगाते हैं तो कैंटिलीवर आपका देखिए इस तरीके से बेंड होता है। तो कैंटिलीवर की देखिए ये आपको न्यूट्रल एक्सिस नजर आ रहा है। कैंटिलीवर में ऊपर आपका टेंसाइल bending स्ट्रेस आता है और नीचे आपका कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आता है। वही जब आपकी सिंपली सपोर्टेड बीम रहती है, simply supported beam, simply supported beam आपकी कुछ इस तरीके से बेंड होती है। जब आप लोड लगाते हैं तो इस पर bending आपको इस तरीके की नज़र आ रही है। यहाँ पे देखिए ये सिंपली सपोर्टेड, यहाँ पे आपका सपोर्ट लगा हुआ है और जब आपने लोड लगाया यहाँ पे तो बीम आपकी इस तरीके से बेंड हुई। और कैंटिलीवर में देखिए लोड लगाएंगे तो बीम ऐसे बेंड होगी। तो कैंट सिंपली सपोर्टेड बीम में ये देखिए आपको ये नजर आ रहा है, ये आपका क्या है, न्यूट्रल एक्सिस है। यहाँ पे bending स्ट्रेस क्या आएगी, जीरो आएगी। तो यहाँ पे देखिए ऊपर क्या आ रहा है, कॉम्प्रेसिव bending स्ट्रेस आ रहा है और नीचे क्या आ रहा है, टेंसाइल bending स्ट्रेस आ रहा है। ठीक, चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं।
अब हम देखेंगे प्रॉब्लम नंबर ट्वेंटी। तो a water main of 500 mm internal diameter and 20 mm thick is running full. The water main is of cast iron and is supported at two points 10 meter apart. तो ये सिंपली सपोर्टेड बीम की तरह वाटर मेन आपका काम कर रहा है। Find the maximum stress in the metal निकालना है। The cast iron and water weight 72,000 newton per metre cube and 10,000 newton per metre cube respectively. तो देखिए आयरन का और वाटर की वेट डेंसिटी आपको दिया हुआ है, वेट नहीं दिया है, वेट डेंसिटी दिया है। तो हम क्या करेंगे, वेट डेंसिटी दिया है तो हम वेट निकाल लेंगे। उसमें भी वेट कौन सा निकालेंगे, वेट पर यूनिट लेंथ हम लोग निकाल लेंगे। ठीक, तो वेट पर यूनिट लेंथ हमको निकालना पड़ेगा, तभी क्या होगा, प्रॉब्लम हमारा आगे बढ़ पाएगा। तो देखिए हम समझते हैं। तो देखिए आपकी ये पाइप आपको नजर आ रही है, कास्ट आयरन की पाइप है जो आपको येलो से नजर आ रही है, और इसके अंदर पानी जा रहा है। दोनों की वेट डेंसिटी आपको दिया हुआ है, इसका डायमीटर दिया हुआ है 540 mm और इसका इंटरनल डायमीटर दिया है 500 mm। तो देखिए हम area of cast iron pipe निकाल लेंगे, ये क्रॉस सेक्शनल एरिया हम निकाल लेंगे। ये क्रॉस सेक्शनल एरिया आपका कितना आएगा, pi by four D outer का whole square minus pi by four D inner का होल स्क्वायर। तो डी आउटर आपको दिया है, ये आपको एम एम में दिया है, इसको मैंने यहाँ पे मीटर में पुट कर दिया है। डी इनर आपको एम एम में दिया है, इसको भी मैंने मीटर में पुट कर दिया है। तो cross sectional area of cast iron pipe आपका निकल के आ गया। इसी तरह इसका एरिया निकाल लेंगे, जिसके अंदर ये वाटर है अंदर, तो अंदर वाले पाइप का एरिया पर निकाल लेंगे pi by four D inner का होल स्क्वायर। तो डी इनर 500 एम एम दिया, इसको भी मीटर में लिख दिया, तो अंदर वाले पाइप का भी आपका क्रॉस सेक्शनल एरिया आपका निकल के आ गया। अब देखिए हम जानते हैं हमें तो वेट निकालना है, वेट पर यूनिट लेंथ निकालना है दोनों का, है ना, वाटर का भी निकालना है, पाइप का भी निकालना है। तो हम दोनों का वेट पर यूनिट लेंथ निकालेंगे और जोड़ देंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इनका वेट पर यूनिट लेंथ ये यूडीएल के जितना हो जाएगा, जो यहाँ पे यूडीएल लग रहा है। और यूडीएल लग रहा है कहाँ पे लग रहा है, एक सिंपली सपोर्टेड बीम पे लग रहा है, वो वाला केस आपका बन जाएगा। तो देखिए हम जानते हैं हम जानते क्या जानते हैं, मास डेंसिटी क्या होती है, मास अपॉन वॉल्यूम होता है। वेट डेंसिटी क्या होता है, वेट अपॉन वॉल्यूम होता है। वॉल्यूम क्या होता है, एरिया इंटू लेंथ होता है। अगर आपको वेट निकालना है, अगर आपको वेट निकालना है तो वेट डेंसिटी में एरिया इंटू लेंथ का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो weight is equal to weight density into area into length. तो हमको वेट पर यूनिट लेंथ निकालना है तो लेंथ की वैल्यू में कितना ले लूंगा, वन ले लूंगा, तो आपका वेट पर यूनिट लेंथ आपका निकल के आ जाएगा। दोनों का निकालेंगे, पाइप का भी निकालेंगे और ये वाटर का भी हम निकालेंगे।
तो देखिए पहले हम वेट पर यूनिट लेंथ निकाल लेते हैं ताकि प्रॉब्लम अपना आगे बढ़ पाए। तो weight of pipe for 1 metre length, pipe का वेट पर मीटर लेंथ कितना आएगा, that is weight density of cast iron into volume of the pipe. Volume of the pipe को मैंने क्या लिख दिया, area of the pipe section into length. चूंकि हम क्या निकाल रहे हैं, weight of the pipe 1 metre run per metre length निकाल रहे हैं, इसलिए लेंथ की जगह मैंने क्या लिया है, 1 लिया है। एरिया ऑफ पाइप तो आप निकाल चुके हैं और इसकी वेट डेंसिटी दिया हुआ है क्वेश्चन में, कितना दिया है, 72,000 न्यूटन पर मीटर क्यूब दिया हुआ है। इससे weight of the pipe per metre length आ जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, वेट ऑफ द वाटर भी निकालना पड़ेगा, पर मीटर लेंथ निकालना पड़ेगा। तो देखिए weight of water for 1 metre length क्या होगा, weight density of water into volume of water. Volume of water मतलब area of water section into length. Area of water section आप जानते हैं क्रॉस सेक्शनल एरिया जो आपने निकाला था। लेंथ देखिए हमने 1 मीटर लिया, वेट डेंसिटी ऑफ वाटर आपको दिया है, तो weight of water per metre length आपको पता चल गया। Weight of pipe per metre length भी पता चल गया, weight of water per metre length भी पता चल गया। टोटल आपने इन दोनों को जोड़ दिया, आपने दोनों को जोड़ दिया तो आपको किसकी वैल्यू मिल गई, ओमेगा मिल गई। That is weight per unit length आपको मिल गया। आपको क्या मिल गया, वेट पर यूनिट लेंथ आपको मिल गया। और ये कौन सा केस है, ये आपका कौन सा केस है, एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसके ऊपर यूडीएल लग रहा है, यूडीएल लग रहा है और उसका वेट पर यूनिट लेंथ आपको मालूम है इतने न्यूटन, ये क्या है, न्यूटन पर मीटर है, तो मीटर कितना लिया, 1 लिया, इसलिए खाली यहाँ पे न्यूटन लिखा हुआ है हमने। अब देखिए इस केस में मैक्सिमम bending मोमेंट आपका यहाँ पे निकल के आता है, इस जगह आता है। तो ये मैक्सिमम bending मोमेंट यहाँ पे कितना आता है, that is omega L square by eight निकल के आता है। ये किसकी वैल्यू आएगी, एम की वैल्यू आएगी, ठीक। तो ये एम की वैल्यू आपको पता है, that is omega L square by eight, ठीक। अब प्रॉब्लम पे हम आते हैं। अब हमें इस प्रॉब्लम में एक और चीज निकालना पड़ेगा। तो पहले bending मोमेंट तो आप निकाल लेंगे, omega L square by eight, omega की वैल्यू आपने निकाल लिया है, that is 4314। Length देखिए 10 मीटर दिया है, इसको मैंने एम एम में कन्वर्ट कर लिया, 8 से डिवाइड कर दिया तो ये एम एम, ये आपकी एम की वैल्यू आ गई। हमें इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी निकालना पड़ेगा। इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया का फॉर्मूला आप जानते हैं, ये हॉलो सेक्शन है, सर्कुलर सेक्शन है, तो इसका आई कितना होगा, pi by four D outer to the power four minus D inner to the power four. ये कहाँ से आता है फॉर्मूला, ये आप मैकेनिक्स में पढ़े हैं जब आपने मोमेंट ऑफ इनर्शिया पढ़ा था, ठीक। तो इसका डेरिवेशन अगर देखना चाहते हैं तो वो वाला लेक्चर का वीडियो आप लोग देख लीजिए। अब यहाँ पे आई निकालना है इसका, तो देखिए डी आउटर की वैल्यू पुट कर दी, डी इनर की वैल्यू पुट कर दी, तो आई की वैल्यू आपकी आ गई, एम की वैल्यू आपकी आ गई। हमें मैक्सिमम Bending स्ट्रेस निकालना है। तो देखिए न्यूट्रल एक्सिस बीच में से पास होके जा रहा है, मतलब जितना कॉम्प्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा उतना इसमें टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा। दोनों की वैल्यू क्या आएगी, सेम आएगी। तो देखिए हम, हम Bending Equation जानते हैं, M by I equal to sigma by Y. तो एम की वैल्यू देखिए आप निकाल चुके हैं, एम की वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे, आई की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, सिग्मा की वैल्यू आपको निकालना है, वाई की वैल्यू क्या होगी, न्यूट्रल, न्यूट्रल एक्सिस से आउटर मोस्ट लेयर की जो दूरी रहती है उसको हम वाई बोलते हैं। तो वाई कितना होगा, डी बाई टू होगा, डी बाई टू, तो ये कितना आ जाएगा टू सेवेंटी एम एम, ठीक। तो देखिए यहाँ पे तो कंप्रेसिव Bending स्ट्रेस आएगा, जितना ही कंप्रेसिव आएगा उतना ही टेंसाइल Bending स्ट्रेस आएगा, क्योंकि दोनों के लिए वाई की वैल्यू क्या है, सेम है, दैट इज टू सेवेंटी एम एम है। तो वाई की वैल्यू देखिए यहाँ पे मैंने टू सेवेंटी एम एम पुट कर दिया, तो इससे आपका bending stress, maximum bending stress की वैल्यू निकल के आ गई, दैट इज थर्टीन पॉइंट वन एट न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं।